विद that आज के लेक्चर में हम शुरू करेंगे अपना अगला chapter which is differentiation. Limits आपका खत्म हो चुका है, रिलेशन इन फंक्शन और लिमिट्स के साथ जो हमने एक फाउंडेशन बिल्ड किया है कैलकुलस का, उसको एक नया पर्सपेक्टिव आपको देता है differentiation. एग्जैक्टली क्या होता है, इससे कैसे चीज़ें बनती हैं और क्या-क्या चीज़ें हम आगे पढ़ेंगे, उन सारी चीज़ों को समझना आज हम शुरू करेंगे। पर उससे पहले ये जो तैयारी है आपकी, ये iit jee maths और jee advanced मैथमेटिक्स की आपको करवाई जा रही है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हम एक 100% free of cost quality online education platform हैं किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। एक और बहुत ज़रूरी बात स्टूडेंट्स कि हमने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री खत्म कर लिया है, अब हम कैलकुलस पर हैं। इसके बाद vectors in three dimensional geometry, then algebra और आखिर में ट्रिग्नोमेट्री के साथ चीज़ें एंड होंगी। आज अगर मैं differentiation बेसिक सी स्टैंडर्ड से definition आपको समझाने की कोशिश करूं तो differentiation पर आने से पहले एक छोटा सा आइडिया, एक छोटा सा थॉट हम बिल्ड करते हैं। गौर से सुनिएगा। differentiation से पहले आप ऐसे सोचो, differentiation टर्म है ही नहीं मान लो। मैं अगर आपसे पूछूं कि जैसे हमारे पास एक कर्व है, है ना, हमने जैसे जाना है कि सर अगर आपके पास ये वाला पैराबोला अगर है, पैराबोला आई होप आप जानते हैं, हमारा पैराबोला एक स्टैंडर्ड पैराबोला, मैं कोई सा भी पैराबोला ले लेता हूँ और अपना यही वाला पैराबोला एक्चुअली मैं लेने में इंटरेस्टेड हूँ, y is equals to what, x square. ऐसा क्यों सर? क्योंकि इससे अगर मैं एज अ फंक्शन ट्रीट करूँ, ये हमारा क्या हो जा रहा है भाई, ये हमारा फंक्शन हो जा रहा है, जिसे मैं लिख लेता हूँ क्या, f of x is equals to x square, है ना। जैसे आप चाहें तो y is equals to x square भी कह सकते हैं। अब अगर मैं आपसे कुछ चीज़ों पर बात करना चाहूँ, जैसे कुछ ऑब्जर्वेशंस मैं पूछूं, तो ज़रा देखना, ध्यान से चीज़ों को समझना। जैसे कि हमारे पास x है और f of x है, जिसे आप कहना चाहें तो y कह सकते हैं। X की कुछ वैल्यूज ट्राई करते हैं, जैसे x की वैल्यू मैंने जीरो ट्राई की तो बताओ y की वैल्यू कितनी होगी, जीरो, क्योंकि जीरो का स्क्वायर जीरो। x की वैल्यू वन ट्राई की तो y की वैल्यू कितनी होगी, वन का स्क्वायर वन। x की वैल्यू टू ट्राई की तो y की वैल्यू कितनी होगी, फोर, है ना। X की वैल्यू थ्री ट्राई की तो y की वैल्यू कितनी होगी, थ्री का स्क्वायर नाइन। इस तरीके से x की वैल्यू जब फोर ट्राई करेंगे तो फोर का स्क्वायर कितना, सिक्सटीन। इस तरीके से मुझे कुछ वैल्यूज मिलती चली जाएंगी। कहना क्या चाह रहे हो सर आप? मैं आपसे बस एक छोटी सी बात कहना चाह रहा हूँ कि थोड़ा ध्यान से ऑब्जर्व करो। जैसे जैसे x चेंज हो रहा है, देखो x कैसे चेंज हो रहा है, जीरो से वन हुआ तो y कितना चेंज हुआ, y वन यूनिट से चेंज हुआ। X वन से टू हुआ यानी x वापस वन यूनिट चेंज हुआ तो y कितना यूनिट चेंज हुआ, y थ्री यूनिट से चेंज हुआ। गौर से सुनिएगा, काम की बात है। जैसे ही x टू से थ्री हुआ, गौर से देखिएगा, जैसे ही x टू से थ्री यानी वन यूनिट से चेंज हुआ, y कितना चेंज हुआ, फोर से नाइन, फोर से नाइन यानी कितना, फाइव यूनिट से बढ़ गया। जैसे ही x थ्री से फोर हुआ यानी x में जो वन यूनिट का डिफरेंस आया, y नाइन से सिक्सटीन हो गया। नाइन से सिक्सटीन मतलब कितना, देखो जरा, सिक्सटीन माइनस नाइन कितना, सेवन। आप एक पैटर्न देख पा रहे हो, आप एक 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 पैटर्न जो मैं दिखाना चाह रहा हूँ, जो समझाना चाह रहा हूँ, वो देख पा रहे हो। मेरा बस आपसे इतना सा कहना है, जरा पॉइंट को समझने की कोशिश करो।
जब x वन यूनिट से बढ़ रहा है, जब x वन यूनिट से बढ़ रहा है, देखो ना आप यहाँ पर ध्यान से, जैसे यहाँ पर x वन यूनिट से बढ़ा, यहाँ पर भी x में वन यूनिट का डिफरेंस देखा, यहाँ भी x वन यूनिट से बढ़ गया और यहाँ भी x वन यूनिट से बढ़ गया, तो y कितने यूनिट से बढ़ा सर? यहाँ पर y वन यूनिट से बढ़ा, यहाँ पर थ्री यूनिट से, यहाँ पर फाइव यूनिट से और यहाँ सेवन यूनिट से। कुछ पॉइंट मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, अगर आप मेरी बात माने तो बस थोड़ी देर के लिए एक छोटी सी बात मान लो, जो कि हम इसी तरीके से प्रूव करेंगे। पर मैं कहता हूँ कि अगर y आपका एक्स स्क्वायर है, अगर y एक्स स्क्वायर है तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाह रहा हूँ, इस सवाल को गौर से सुनना। मुझे आप ये बताओ कि y किस रेट से चेंज हो रहा है जब x चेंज हो रहा है? आपने सुना है सवाल, मैं सवाल फिर से दोहराता हूं। The rate of change in y with respect to x। मैं फिर से कह देता हूं कि y के जो चेंज होने का रेट है वो x के मुकाबले कैसा है। तो मैं कहूंगा जरा गौर से देखो सर, सिंपल सी बात है, ध्यान से देखो, आप सिंपल सा ऑब्जर्वेशन देखो। बताओ सेवन और फाइव में कितने का डिफरेंस है? वन का। फाइव और थ्री में कितने का डिफरेंस है? Sorry I am really sorry, मैं फिर से दोहराता हूँ। सेवन और फाइव में कितने का डिफरेंस है? टू का। फाइव और थ्री में कितने का डिफरेंस है? टू का। थ्री और वन में कितने का डिफरेंस है? टू का। कुछ बात नजर आ रही है आपको? मैं बस ये कहना चाह रहा हूँ, रेट ऑफ चेंज आप ऑब्जर्व करो। रेट ऑफ चेंज मतलब जब x जीरो से वन हुआ तो y कितना हुआ? Y भी वन यूनिट से बढ़ गया। लेकिन जब x वन से टू हुआ, जब x वन से टू हुआ तो y आपका वन से फोर हो गया। आप मेरी बात समझ पा रहे हो क्या? जैसे और क्लैरिटी देता हूँ, जब x आपका टू से थ्री हुआ, जब x आपका टू से थ्री हुआ तो y आपका फोर से नाइन यानी फाइव यूनिट से बढ़ गया। मतलब देखो x यहाँ सब जगह वन वन यूनिट से ही बढ़ रहा है, तो x को मैंने वन यूनिट से बढ़ाया तो यहाँ y वन यूनिट से ही बढ़ा। गौर से सुनना, इस रेट ऑफ चेंज को ऑब्जर्व करना मैं सिखा रहा हूँ। पर यहाँ जब x को वन यूनिट से बढ़ाया तो y आपका थ्री यूनिट से बढ़ गया। पैटर्न समझना, इसी से differentiation का एक बेसिक थॉट जो स्टूडेंट्स बिना समझे आगे बढ़ते चले जाते हैं, differentiation और पूरा कैलकुलस खत्म कर देते हैं, पर एक्चुअली वो differentiation की बात को नहीं समझ पाते कि इन रियलिटी differentiation एग्जैक्टली होता क्या है। तो बात वही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि differentiation का मतलब है कि y में जो चेंज आ रहा है विद रिस्पेक्ट टू x, वो रेट ऑफ चेंज की जिस रेट से, जिस स्पीड से y चेंज हो रहा है जब x चेंज हो रहा है, तो वो चेंज का रेट क्या है, वो किस किस दर से, किस स्पीड से, किस रेट से चेंज हो रहा है, वो अगर चेंज अगर मुझे ऑब्जर्व करना है, देखो बढ़ रहा होगा तो वैल्यूज बढ़ रही होंगी, घट रहा होगा अगर चेंज कम हो रहा होगा तो वैल्यूज रिड्यूस हो रही होंगी, तो जो भी पॉजिटिव नेगेटिव आना है वो हमारा मैटर ऑफ कंसर्न नहीं है। चेंज ऑफकोर्स बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है, वो हमारा मैटर ऑफ कंसर्न नहीं है। मेरा मैटर ऑफ कंसर्न आपको सिर्फ ये समझाना है कि रेट ऑफ चेंज आप ऑब्जर्व कर पाएँ। ध्यान से देखो, जैसे एक और एग्जांपल से क्लैरिटी देता हूँ। जैसे मैं आई होप ये कर्व ग्राफ समझ आ रहा है, मैं ग्राफ के थ्रू भी आपको चीज़ें समझाता हूँ। जैसे कि देखो यहाँ पर आपके क्या था, लेट्स से वन था, यहाँ क्या था, टू था, है ना, यहाँ कहीं आगे जाकर लेट्स से थ्री होगा, तो वन पर ये क्या रहा वन, टू पर ये हो गया फोर, थ्री पर ये हो गया नाइन। तो y में कैसे चेंज हो रहा है, y किस स्पीड से बढ़ रहा है या कम हो रहा है, जो भी चेंज हो रहा है, change is the right word, बढ़ना है घटना should not be used. So y किस स्पीड से चेंज हो रहा है जब आपका x चेंज हो रहा है, इस बात को ऑब्जर्व करने के लिए हमने एक पैरामीटर बनाया, वो पैरामीटर ही आप कहते हैं differentiation. अब differentiation के मतलब को मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। The rate of change of y, y में जो चेंज होने का रेट है वो x के रिस्पेक्ट में कितना है, उसे ऑब्जर्व करने के लिए हम किसकी हेल्प लेते हैं, differentiation की। क्या आपको ये आइडिया, क्या बेसिक सा थॉट समझ आ रहा है? आई होप परेशानी तो नहीं है इस बात को समझने। मैं अभी सिर्फ differentiation की परिभाषा आपको समझाने में इंटरेस्टेड हूँ। मैथमेटिकली क्या होता है, कैसे निकालते हैं, क्या लिमिट आ जाने वाली है, कैसे चीज़ें होंगी, हर एक चीज़ समझेंगे, हर एक चीज़ समझेंगे। पर मेरा कंसर्न अभी सिर्फ इतना सा है कि आप differentiation टर्म का मीनिंग समझें। फिर से कह देता हूँ, कोई ना कोई फंक्शन में जब x पास करते आप चले जाएंगे तो y भी बदलता चला जाएगा, y की भी वैल्यू आती चली जाएंगी। तो जैसे जैसे मैं x को बदलूंगा वैसे वैसे y कैसे कैसे बदलेगा उसे ऑब्जर्व करना ही हमें कौन सिखाता है, differentiation. तो हर बार मैं मैनुअली तो ऐसे नहीं देखूंगा कि x चेंज हो रहा है तो y कितना चेंज हो रहा है। तो ऐसे क्या कोई आसान तरीका है कि मैं उसे ऑटोमेट करके रख दूं और मुझे जब भी x में जो चेंज हो रहा है उसके रिस्पेक्ट में अगर y के चेंज को ऑब्जर्व करना है तो उसको देने के लिए कोई ना कोई एक्सप्रेशन डिफाइन किया जा सकता है क्या? जी हाँ, उसकी हेल्प करने के लिए, उस एक्सप्रेशन को क्रिएट करने के लिए एक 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 हमने टर्म बनाई है, रादर एक पूरी प्रोसेस बनाई है जिसे हम कहते हैं differentiation. मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, जिस स्पीड से जैसे जैसे आप x को चेंज कर रहे हैं वैसे वैसे y किस स्पीड से चेंज हो रहा है उसे ऑब्जर्व करने के लिए, उसको सीधे सीधे आंसर निकाल लेने के लिए एक प्रक्रिया है, एक प्रोसेस है जिसे हम कहते हैं differentiation. तो बार बार ऐसा पूरा ऑब्जर्व करने की ज़रूरत नहीं है, मैं कहूँगा उसे बहुत आसानी से देखा जा सकता है और उस प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं, differentiation. वो बात मैं मैथमेटिकली भी आपको समझाऊंगा, पर पहले differentiation टर्म आपके ब्रेन में डाइजेस्ट हो रही है क्या कि differentiation का मतलब क्या है? आई होप ये बात आप समझ पा रहे हो। जैसे मैं एक छोटा सा एक एक छोटा सा पॉइंट आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी मान लो, चूंकि मुझे पता है और आप भी सीख लेंगे कि y का जब differentiation करते हैं, यानी एक्स स्क्वायर का जब आप differentiation करते हैं तो differentiation को आप लिखते हैं dy by D x. ऐसा क्यों लिखते हैं, मैं हम ये भी बात करेंगे। और जब आप एक्स स्क्वायर का differentiation करेंगे, यानी जब आप एक्स स्क्वायर का differentiation करेंगे तो उसे हम कुछ ऐसा लिखेंगे, ये कैसा क्यों लिख रहे हैं ये भी हम बात करेंगे। पर जब आप एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वो आता है कितना, टू एक्स। वो कितना आता है, टू एक्स। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि ये जो टू एक्स है, ये जनाब जो आपका टू एक्स है, ये rate of change in y है, rate of change in y है x के रिस्पेक्ट में। ध्यान से सुनना, आप खुद ऑब्जर्व करो, जरा देखो, जैसे x में वन यूनिट का चेंज हो रहा है, जैसे x में वन यूनिट का चेंज हो रहा है तो y में कितनी यूनिट का चेंज हो रहा है आप खुद ऑब्जर्व करो। थ्री और वन में टू का डिफरेंस, फाइव और थ्री में टू का डिफरेंस, सेवन और फाइव में टू का डिफरेंस। तो जैसे जैसे x में वन यूनिट का डिफरेंस आता जाएगा, x को अगर मैं वन यूनिट से बढ़ाते जाऊंगा तो y कितनी यूनिट से बढ़ रहा है, आई होप आप देख पा रहे हो, y आपका टू यूनिट से चेंज हो रहा है। और यही बात यहाँ पर कही जा रही है, टू एक्स, एक्स स्क्वायर का differentiation टू एक्स होने का मतलब है कि अगर x को वन यूनिट से चेंज किया जाए, X को वन यूनिट से बढ़ाया जाए या चेंज किया जाए तो y आपका one into two, one into two, two unit से चेंज होगा। आप देखो ना, वन से थ्री टू यूनिट्स, थ्री से फाइव टू यूनिट्स, फाइव से सेवन टू यूनिट्स। तो ये रेट ऑफ चेंज समझने में आपकी कौन हेल्प करेगा? differentiation. थोड़ा बहुत आइडिया समझ आ रहा है क्या? बाय द वे अभी कंफ्यूज मत होना कि ये dy by D x कैसे है, d d x x square, ये टू एक्स कैसे है, इस बात को लेकर निश्चिंत रहिए, ये हर एक चीज़ हम समझेंगे। ये dy by D x का टेक्निकल लेकर मैं अभी छोटा सा मतलब समझाने की कोशिश करूँ तो ये वही है कि y में चेंज जो हो रहा है x के रिस्पेक्ट में वो किस रेट पर हो रहा है, उसका दर क्या है, उसकी स्पीड क्या है, वो फिगर आउट करने का तरीका differentiation आपको देता है। और differentiation एक मैथमेटिकल अप्रोच है, एक मेथड है जिससे आप बहुत सॉर्टेड से मैनर में, बिना इन कॉम्प्लेक्सिटी में जाए हुए, बिना उसे बहुत एक एक माइन्यूट लेवल पे ऑब्जर्व किए, आप फंक्शंस को ही डिफरेंशिएट कर सकते हैं और उसका रेट ऑफ चेंज, कि वो फंक्शन किस रेट से चेंज हो रहा है उसके डिपेंडेंट वेरिएबल के रिस्पेक्ट में, कि जिस वेरिएबल पर वो डिपेंड कर रहा है उस वेरिएबल में कैसे कैसे बदलाव करें ताकि आपका फंक्शन का रेट ऑब्जर्व किया जा सके। आई होप आप बात समझ पा रहे हो। जैसे मैं एक छोटे से एग्जांपल समझाता हूँ। कल को मुझे कोई कह दे कि y एक फंक्शन है जो कि sin x है, तो अगर मुझसे कोई पूछना चाहे कि जैसे जैसे x बदलेगा sin x कैसे बदलेगा, इससे क्या ऑब्जर्व किया जा सकता है, तो मैं ये कहूँगा कि आपको ग्राफ बनाकर या चार्ट बनाकर या टेबल बनाकर कुछ सोचने या देखने की जरूरत नहीं है। differentiation एक ऐसी टेक्निक है जो हम डिस्कस करेंगे ऑफकोर्स कैसे होती है, क्या होती है, वो आपकी हेल्प करेगी sin x के रेट ऑफ चेंज को ऑब्जर्व करने में। जी हाँ, और बहुत सॉर्टेड से मैनर में बात वहीं खत्म हो जाएगी। जैसे हमने यहाँ बात खत्म करी कि एक्स स्क्वायर का differentiation जो टू एक्स हुआ, ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, इस पूरी बात को हम अंजाम देंगे। पर पहले तो आपके लिए ये समझना जरूरी है कि differentiation एग्जैक्टली होता क्या है। So differentiation is rate of change, y में बदलाव की दर, y में बदलाव का चेंज जो जिस स्पीड से हो रहा है x के कंपैरिजन में, कि x चेंज होगा तो y कितना चेंज होगा, तो वो जो चेंज है उसे ऑब्जर्व करना। बात समझ पा रहे हैं आप लोग? आई होप ये बात बहुत अच्छे से आप डाइजेस्ट कर पा रहे हैं, है ना। विद दैट थोड़ा आगे बढ़ते हैं, चीज़ों को और थोड़ा अच्छे से समझते हैं और अब मैथमेटिकल definition की तरफ जाते हैं। ध्यान से सुनिएगा। In calculus the derivative is measure of how a function changes. एक फंक्शन कैसे चेंज होता है, how a function changes as its input changes. I hope आप रियलाइज कर पा रहे हो, एज इट्स इनपुट चेंजेस। जैसे कि कल को मैं कहूँ आपसे कुछ भी एक्सप्रेशन ले लिया जाए, है ना, जैसे कि x square plus x plus two, है ना, और ये एक फंक्शन है, ये मान लिया जाए एक फंक्शन है, तो जैसे जैसे इसका इनपुट, जैसे जैसे इसका एक्स चेंज होगा, जैसे जैसे एक्स बदलेगा, जैसे जैसे एक्स अपनी वैल्यूज बदलता जाएगा, ये function x square plus x plus two यानी इसका आउटपुट कैसे कैसे चेंज होगा, उसमें क्या चेंज आएंगे, वो कैसे बदल रहा होगा, वो कैसे बढ़ या घट रहा होगा, उस चेंज को ऑब्जर्व करने की प्रक्रिया है डेरिवेटिव या differentiation जिसे आप कहते हैं। मैं अभी आपको सिर्फ ये बात समझाना चाह रहा हूँ। So in general a derivative can be thought of as How much one quantity is changing in response और with respect to changes in some other quantity. तो अगर कोई क्वांटिटी किसी क्वांटिटी पर डिपेंडेंट है तो जिस क्वांटिटी पर वो डिपेंडेंट है वो वो वेरिएबल अगर चेंज होता जा रहा है तो जो क्वांटिटी इस पर डिपेंडेंट है वो कैसे बदल रही है, उसके रेट को ऑब्जर्व करने के लिए जो टूल हमारी हेल्प करता है दैट इज differentiation. पहले तो ये बात आपको समझ आ रही है नहीं, ये बात समझना हमारे लिए ज़रूरी है क्योंकि इसी को समझे बिना लोग पूरा कैलकुलस पढ़ लेते हैं और उन्हें कैलकुलस समझ नहीं आ रहा होता है, बस वो रट कर उस कैलकुलस को स्टडी कर रहे होते हैं। हमारा मोटिव हमेशा ये रहेगा कि आप चीज़ें समझें, आपने चीज़ें जानी हो, आपको पता हो कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है, आप बस चीज़ें करें नहीं, आपको उनके पीछे के कारण पता हो। क्योंकि मेरा यकीन करिए, चाहे आपका मकसद iit jee maths या jee advanced हो, मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की जो मैं बात कर रहा हूँ, आप इसके बियॉन्ड इस सब्जेक्ट को अच्छे से समझिए। आप सब्जेक्ट को समझेंगे, आपकी एक अंडरस्टैंडिंग बेहतर बिल्ड होगी और ये एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाने वाली बॉडी आपसे यही एक्सपेक्ट करती है कि आप चीज़ें समझें, आपको चीज़ें पता हो, और वो समझने वाला नॉलेज ही वहाँ एग्जामिनेशन हॉल में एक्चुअली चेक हो रहा होता है, रटने वाला नहीं। आप प्लीज़ इस बात की गहराई को समझें। फिर से आते हैं काम की बात पर, गौर से सुनिएगा। When these two quantities are related by some relation, वही फंक्शन पर वो बात हो रही है ना। To understand the concept of differentiation, let us start with the simplest case when y is a linear function of x, that is y is equals to f of x which is mx plus c। मतलब अगर एक स्ट्रेट लाइन है, वो एक स्ट्रेट लाइन के केस के थ्रू आपको समझाने की कोशिश कर रहा है। जैसे मान लो ये आपका y axis है, गौर से सुनते जाएगा, बहुत मज़ेदार सी चीज़ है, और ये आपका x axis है, है ना, ये आपके y axis और x axis है, है ना। अब यहाँ पर अगर एक स्ट्रेट लाइन हमारे पास है, let's say we have a straight line, तो स्ट्रेट लाइन कुछ ऐसी जा रही है, कुछ भी मैंने एक स्ट्रेट लाइन ले ली है, ये हमारी वो स्ट्रेट लाइन है। क्या ये बात आप सभी को समझ आ रही है? अब गौर से सुनिएगा, ये स्ट्रेट लाइन है जिसकी इक्वेशन को मैं कुछ लिख सकता हूँ, जैसे कि मैं इसे लिख सकता हूँ y is equals to m x plus c। अगर आपको वेरिएबल अच्छे नहीं लगते तो मैं कुछ और इसे भी नाम दे सकता हूँ, जैसे कि आप लिखना चाहें तो इसे क्या लिख दीजिए, टू एक्स प्लस थ्री। क्या ये बात आपको समझ आ रही है? So this is how you write the equation of a line y is equals to two x plus three. क्या ये बात आपको डाइजेस्ट हो रही है? अब क्या, अब मेरा कहना है, गौर से देखिएगा इन चीज़ों को, बहुत ध्यान से समझिएगा। कंसिडर टू पॉइंट्स, दो पॉइंट्स अगर मैं इस पर कंसिडर करता हूँ, कोई से भी दो पॉइंट्स है ना, रैंडम से, जैसे देखना ध्यान से, मैंने इस लाइन पर दो पॉइंट कंसिडर किए, एक पॉइंट यहाँ और एक पॉइंट यहाँ, है ना। ये जो पॉइंट है ऑफकोर्स इसका कोई ना कोई एक्स कोऑर्डिनेट होगा, कोई ना कोई वाई कोऑर्डिनेट होगा, तो इस पॉइंट को मैं नाम दे देता हूँ क्या, x comma f of x. I hope आप तो सुन रहे हो, यानी एक्स कॉमा वाई भी लिख सकते हो या x comma f of x भी लिख सकते हो, है ना। अब थोड़ा सा मैं आगे बढ़ा, मैंने x को थोड़ा बढ़ाया, जैसे कि समझना, गौर से देखना, बड़ा मज़ेदार सा पॉइंट है, अगर आप इससे समझ गए तो आपको differentiation काफ़ी हद तक समझ आ जाना है, इस बात का अश्योरेंस मैं आपको दे रहा हूँ। गौर से सुनिएगा, ये जो x में बदलाव हुआ है आप देख रहे हो क्या, जैसे यहाँ पर ये जो x चेंज हो रहा है, देखो x कैसे चेंज हो रहा है सर, देखो आप ध्यान से, यहाँ पर ये जो x है, यहाँ से यहाँ तक आप गए, तो x में चेंज है, क्योंकि ये पॉइंट आपका x1 था, मतलब x1 कह लो या ऐसे x कह लो, और यहाँ पर आप इसको डेल्टा x यूनिट से बढ़ा दे रहे हो। डेल्टा x मतलब इसमें थोड़ा सा इसको बढ़ा दे रहा हूँ, मतलब अगर ये पॉइंट जो था आपका, मान लो x1 था, और x1 क्यों कह रहा हूँ मैं, रियली सॉरी, मैं इसे x से कहता हूँ। अगर ये पॉइंट था आपका x था, तो x से डेल्टा x आगे जाना, मतलब इस पॉइंट को आप क्या कहेंगे, x प्लस डेल्टा x। तो जिस स्पीड से ये चेंज हो रहा है, गौर से सुनिएगा, उसके मुकाबले यहाँ पर क्या चेंज हो रहा है। जैसे ये x के करस्पॉन्डिंग y होगा और यहाँ पर जब उसमें डेल्टा x ऐड किया तो उसके करस्पॉन्डिंग ये वाला आपका कुछ और वैल्यू होगी। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? गौर से सुनिएगा, मैं बस आपसे ये कहना चाह रहा हूँ, इस बात को ध्यान समझना। जैसे x के करस्पॉन्डिंग कोई ना कोई y होगा, जिसे आप क्या कह लें, f ऑफ x, और जब x plus delta x pass करेंगे तो इस पॉइंट को आप क्या कहेंगे, इस पॉइंट को हम कहेंगे f of x plus delta x। I hope आपको बात समझ आ रही है। तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, वो होंगे x comma, I am really sorry, x नहीं, x प्लस कितना, डेल्टा x, इसका x कोऑर्डिनेट, उसका y कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा, f of x plus delta x। अब मेरी बात थोड़ी सी ध्यान समझने की कोशिश करना, कोऑर्डिनेट और कैलकुलस को मैं मिक्स करके आपको चीज़ें बताना चाह रहा हूँ। देखो यहाँ पे मैंने x में कुछ चेंज लेकर आया, x में चेंज लेकर आया मतलब मैंने x को कुछ यूनिट से बढ़ाया, जैसे कि डेल्टा x यूनिट से। तो जब x को किसी यूनिट से बढ़ाया तो y में भी कुछ चेंज आया, y यहाँ से शिफ्ट होकर यहाँ पहुँच गया। तो ये जो चेंज है, आई होप आप देख पा रहे हो, जब x को चेंज किया जाए तो उसके रिस्पेक्ट में y में जो चेंज आ रहा है, देखो ध्यान से, जब x को चेंज किया जाए, जब मैंने x को यहाँ से यहाँ पहुँचाया तो उसके रिस्पेक्ट में y में जो चेंज आ रहा है उसे ऑब्जर्व करने की प्रोसेस ही हमारी क्या है, differentiation. मतलब the change in y with respect to x is called a differentiation. मैं एक लीनियर फंक्शन के थ्रू समझाना चाह रहा हूँ कि जब x यहाँ से यहाँ पहुंचा तो y कहाँ से कहाँ पहुंच गया, उसमें क्या रेट है चेंज होने का, कि x अगर इतने से इतना हो जाए तो y कितने से कितना हो जाता है, उस रेट को फिगर आउट करने की प्रक्रिया या प्रोसेस होता है differentiation. आप बातें समझ पा रहे हैं थोड़ी बहुत, इसी बात को उन्होंने कैसे कहा उस बात को भी समझ लेते हैं, गौर से सुनिएगा, ध्यान से समझते जाइएगा चीज़ों को। ये वही बात है, यहाँ पर आपका कोई पॉइंट है लेट्स से x, है ना, तो उसके करस्पॉन्डिंग इस लाइन पर जो पॉइंट होगा वो होगा x plus f of x। Similarly यहाँ पर एक पॉइंट है जिसमें आपने डेल्टा x यूनिट से उसे बढ़ाया, तो यहाँ पर जो पॉइंट होगा वो उसका x कोऑर्डिनेट होगा x प्लस डेल्टा x, और उसके करस्पॉन्डिंग आपका जो y कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो हो जाएगा f of delta x plus delta x। अब वो ना थोड़ा आपको एक एंगल इंट्रोड्यूस करके दे रहा है, इसका क्या मतलब है वो समझना। ये आपकी एक स्ट्रेट लाइन है, इसकी अपनी एक स्लोप होगी। स्लोप मतलब क्या, ये straight line positive x axis के साथ कोई ना कोई एंगल क्रिएट करेगी। आई होप आप समझ पा रहे हो। उसे ही हम क्या कहते हैं, उसका टेन जो रेशो होता है उस एंगल का, उसे ही आप क्या कहते हो, इस लाइन का स्लोप। ऐसा क्यों पढ़ा रहा हूं मैं सर, अभी आप कैलकुलस पढ़ा रहे हो, कैलकुलस पढ़ाते पढ़ाते कोऑर्डिनेट में क्यों जा रहे हो? थोड़ा पेशेंस रखिए, बहुत मजेदार सी बात है, ध्यान से सुनना। अब बात समझने की कोशिश करना, ये टेन थीटा का इससे क्या लेना देना है उस पर बात करते हैं, ध्यान से देखो। मुझे एक बात बताओ, अगर मैं आपसे कहूँ इस ट्रायंगल ए बी और इसमें अगर इसे मैं कहूँ सी, इस ट्रायंगल में देखो, ट्रायंगल ए बी सी में गौर से देखो तो आपको कुछ दिख रहा है क्या? आपको कुछ दिखना चाहिए, क्या दिखना चाहिए वो समझना। अगर ट्रायंगल ए बी सी में मैं आपको कुछ देखने को कहूँ तो क्या आप कह सकते हो परपेंडिकुलर अपॉन बेस?
अरे देखो ना, ट्रायंगल ए, इस पॉइंट को अगर मैं कहूँ ए, इस पॉइंट को मैं कहूँ बी और इस पॉइंट को मैं कहूँ सी, तो ट्रायंगल ए बी सी एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल है पहली बात तो, क्योंकि ये लाइन आपकी इस लाइन पर परपेंडिकुलर है, क्योंकि ये लाइन आपकी एक्स एक्सिस के पैरेलल और ये लाइन आपकी वाई एक्सिस के पैरेलल है। क्या आप ये बात समझ पा रहे हो? इस बात में तो कोई परेशानी नहीं है जनाब। अब जो मैं कहना, समझाना या बोलना चाह रहा हूँ उस बात को समझो। अगर ये एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल है तो यहाँ पर मैं आपको क्या बोलना चाह रहा हूँ, देखो आप बताओ टेन थीटा कितना होगा। देखो ये एंगल थीटा है तो एंगल भी थीटा होगा। बहुत बेसिक सा थॉट है कि ये लाइन जो है, ये लाइन आपकी इस लाइन के पैरेलल है, क्या आपको नजर आ रहा है? तो जाहिर सी बात है अगर ये एंगल थीटा है तो एंगल भी थीटा होगा। सिमिलर सी बात है, इसको प्रूव करने की शायद मुझे आवश्यकता नहीं है, इतना कॉमन सेंस आप समझते हैं। तो ट्रायंगल ए बी सी में अगर मैं आपसे पूछूँ टेन थीटा तो आप क्या कहेंगे? टेन थीटा होगा सर ये डिस्टेंस यानी B C upon A C. आप सुन रहे हैं क्या? बी सी कितना होगा? ये लेंथ, ये लेंथ के लिए मैं क्या बोलूँगा? मैं बोलूँगा सर बताओ ये लेंथ कितनी है। सो इस लेंथ में से अगर मैं ये वाली लेंथ सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ, अगर इस टोटल लेंथ में से मैं ये वाली length subtract, I am really sorry मैं उल्टा बोल रहा हूँ, I am really sorry, है ना, मुझे बी सी चाहिए ना, तो इस लेंथ में से अगर मैं ये वाली लेंथ सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ तो शायद बात बन जाएगी। तो ये लेंथ कितनी है टोटल सर? ये लेंथ मतलब ये वाले पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट जो कि कितना है f of x plus delta x, है ना। तो मैं टेन थीटा यहाँ पर लिख रहा हूँ कितना, एफ ऑफ एक्स प्लस कितना डेल्टा एक्स। उसमें से मुझे ये वाली लेंथ, अगर मैं इस पॉइंट को कह देता हूँ डी, तो मैंने बी डी में से सी डी सब्ट्रैक्ट किया है। अब सी डी कितना है, सी डी को देख लो आप ध्यान से। क्या मैं ये कह सकता हूँ कि जितना सी डी है उतना ही अगर यहाँ पर भी एक पॉइंट एक ड्रॉप करें, लेट्स कॉल इट ई, जो सी डी की वैल्यू है, जितना लेंथ सी डी का है शल से उतना ही ए ई का है। यानी अगर सी डी की लेंथ चाहिए तो ए ई की लेंथ निकालो, और ए ई की लेंथ कितनी है, f of x. I hope आप सुन रहे हैं। तो मैंने जब सब्ट्रैक्ट करना चाहा तो ये मैंने सब्ट्रैक्ट किया, मतलब अभी हमने क्या निकाला, बी सी। आप देख रहे हो क्या, बी डी में से सी डी सब्ट्रैक्ट किया तो मुझे क्या मिला, बी सी। गौर से सुना, बहुत काम की बात है, इसी से पूरा differentiation का बेसिस एलिमेंट्री ब्लॉक सेट होगा। अच्छा, डिनोमिनेटर में क्या, ये आपका परपेंडिकुलर है, बेस, बेस क्या होगा, ए सी। अब ए सी निकालने के लिए क्या मैं इसमें से इसको अगर सब्ट्रैक्ट कर दूं तो मेरा ए सी आ जाएगा क्या? आई होप आपको दिख ही रहा है सर, ये है x प्लस डेल्टा एक्स और ये है x, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो डेल्टा एक्स ही बचेगा, और ये जाहिर सी बात है हमने डेल्टा एक्स से बढ़ाया था तो डेल्टा एक्स ही बचेगा, तो डिनोमिनेटर में क्या आएगा, डेल्टा एक्स। इस बात को बस याद रखना, अभी इस बात को हम कंक्लूड नहीं कर रहे, पर बस इस बात को जो अभी आपके सामने कही गई है, समझाई गई है, इसे याद रखना कि ऐसी क्यों आई, बस इस बात को ऐसे ही याद रखना। सर ये कुछ तो भी करे जा रहे हो आप, मेरा कहना है थोड़ा पेशेंस रखिए, बस इस बात को याद रखना, कभी ना कभी आप रियलाइज करेंगे कि हाँ ये कितनी काम की बात है। मेरा यकीन करिए, this is one of the most important things of calculus, this is one of the most important things of calculus. कैसे बात करेंगे, अभी तो हम बस एक स्ट्रेट लाइन के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं, अभी कुछ differentiation की बारीकी में हम नहीं गए, हम तो सिर्फ अभी एक स्ट्रेट लाइन के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं। मैं बस आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि जब हम चेंज ऑब्जर्व करने जाते हैं जब हम चेंज ऑब्जर्व करने जाते हैं, किसमें अगर मैं बात करूं किसी स्ट्रेट लाइन में, y is equal to m x plus c में, है ना। तो मैंने क्या किया सर, मैंने यहाँ पर एक पॉइंट था x1, है ना, और यहाँ पर एक पॉइंट ढूंढा, वो क्या है x2। तो x1 से x2 तक जाने के लिए मैंने x1 में कुछ ऐड किया। जब ऐसा किया तो x1 पे इस फंक्शन की कोई वैल्यू थी और x2 पर इस फंक्शन की कुछ वैल्यू थी, तो उनमें क्या चेंज आया, इसमें चेंज के रिस्पेक्ट में वो हमने ऑब्जर्व किया। आप सुन रहे हो क्या? फिर मैंने क्या किया, ऐसे मैंने इन पॉइंट्स को फिगर आउट किया, जैसे इसके रिस्पेक्ट में ऐसे। तो जब मैंने चेंज ऑब्जर्व करने की कोशिश की, जब मैंने चेंज ऑब्जर्व करने की कोशिश की, अभी फिलहाल मैं सिर्फ स्ट्रेट लाइन के पर्सपेक्टिव से समझा रहा हूँ, कहीं और नहीं जा रहा हूँ। तो जब हमने चेंज ऑब्जर्व करने की बात की तो चेंज हमने कैसे देखा कि जब x1 से x2 तक गए तो y1 से y2 में जो चेंज हुआ वो चेंज का रेट क्या है। तो रेट आई होप आप समझते हो क्या बोलते हो, y2 minus y one upon x two minus x one. अरे चेंज क्या होता है, change is like what, change is like कि सर x शुरू में x1 था पर उसको बढ़ा के या घटा के मैंने x2 किया, तो उसके ही करस्पॉन्डिंग y कैसा हो गया सर, y शुरू में f ऑफ x1 रहा होगा, फिर क्या बन गया f ऑफ x2। आप समझ रहे हो क्या? तो y में जो चेंज ऑब्जर्व करना है मुझे x के रिस्पेक्ट में, वो मैं कैसे कहूंगा, मैं कहूंगा बताओ f ऑफ x कैसे चेंज हो गया। तो सर f ऑफ x पहले f ऑफ x1 था और f ऑफ x2 बन गया, तो f ऑफ x में जो चेंज आया होगा वो ये रहा होगा। F ऑफ x में जो चेंज आया होगा वो क्या रहा होगा कि f ऑफ x2 वो बन गया f ऑफ x1 से, तो ये उसमें बदलाव है। अब ऑफकोर्स अगर कम हो गया होगा तो ये नेगेटिव हो जाएगा, और अगर वो बढ़ गया होगा तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। कम होना मतलब मतलब f ऑफ x1 से f ऑफ x2 बड़ा होगा तो ये माइनस दिस पॉजिटिव होगा, लेकिन अगर f ऑफ x1 से f ऑफ x2 अगर छोटा होगा तो ये नेगेटिव डिफरेंस होगा। तो चेंज में जब मुझे साइन दिख जाएगा प्लस या माइनस, तो वो मुझे ये भी बता देगा कि बदलाव जो हो रहा है, जो चेंज हो रहा है, जो रेट है वो कम हो रहा है या ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि ज़्यादा हो रहा होगा तो पॉजिटिव चेंज, कम हो रहा होगा तो नेगेटिव चेंज। बात समझ पा रहे हो क्या? और डिनोमिनेटर में क्या कि सर जब मैं x1 से x2 की तरफ जा रहा हूँ, जब मैं x1 से x2 की तरफ जा रहा हूँ मतलब यहाँ पर कितना चेंज है ये, मतलब इसमें कितना चेंज आ रहा है इसके रिस्पेक्ट में, उसको ऑब्जर्व करने का ये तरीका है। और अगर आप ध्यान से देखो तो ये वापस वही बात हो गई ना सर, ये f of x two minus f of x one मतलब perpendicular, x two minus x one मतलब क्या बेस, और परपेंडिकुलर अपॉन बेस क्या होता है सर, परपेंडिकुलर अपॉन बेस इस राइट एंगल ट्रायंगल में होता है tan थीटा। सेम यहां भी चेंज ऑब्जर्व करना है तो यही होगा, यहां भी चेंज ऑब्जर्व करना है तो यही होगा। मतलब मैं आपसे पहली जरूरी बात तो ये कहना चाह रहा हूं कि अगर एक स्ट्रेट लाइन पे अगर एक स्ट्रेट लाइन पे रेट ऑफ चेंज ऑब्जर्व करना है तो वो हमेशा उसकी स्लोप ही होती है। बस एक छोटी सी बात मैं आपसे कहना चाह रहा हूं, मतलब एक छोटा सा पॉइंट आप समझना। ऐसा क्यों कह रहे हो सर कि वो हमेशा स्लोप होती है? आप देखो ना, यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे भी मान लो ये कोई वैल्यू रही लेट्स से x3, ये कोई वैल्यू रही x4, गौर से सुनना, तो इसके करस्पॉन्डिंग ये वैल्यू क्या हो जाएगी, ये हो जाएगा f ऑफ x3 और करस्पॉन्डिंग ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका एफ ऑफ एक्स फोर। फिर आपसे जब मैं रेट ऑफ चेंज पूछूंगा तो सर एक्स थ्री से एक्स फोर जाने में, आई रिपीट माई स्टेटमेंट, गौर से सुनिएगा, एक्स थ्री से एक्स फोर जाने में आप एफ ऑफ एक्स थ्री से एफ ऑफ एक्स फोर तक चले गए। अब चेंज क्या होगा, f of x four minus f of x three upon x four minus x three. इसमें से इसको माइनस करेंगे तो मुझे परपेंडिकुलर मिल जाएगा, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो मुझे बेस मिल जाएगा। और परपेंडिकुलर अपॉन बेस क्या होता है सर, वो होता है आपका राइट एंगल ट्रायंगल का टेन थीटा। मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि स्ट्रेट लाइन में, आप सुन रहे हो क्या, स्ट्रेट लाइन में जब आप ऑब्जर्व करोगे rate of change, I repeat my statement, इस बात को प्लीज अच्छे से समझ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट और क्रूशियल बात है। जैसे कि मान लो ये आपका एक you know Y axis है, गौर से सुनना, बस यहीं से आपको differentiation का मैं बेसिस बिल्ड करना चाह रहा हूँ, अगर आपको बात समझ आ रही है तो, है ना। ये आपका क्या रहा भाई, एक्स एक्सिस, गौर से सुनिएगा। और मान लो यहाँ कोई स्ट्रेट लाइन है, अब स्ट्रेट लाइन थोड़ा सा केयरफुली हम बनाएं। जैसे स्ट्रेट लाइन अगर मैं ले लेता हूँ कुछ ऐसी, कैसे ले लेते हैं, एक्स और वाई दोनों अगर मैं पॉजिटिव बनाना चाहूँ ऐसा कुछ। अब यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ये जो बन रही है इसको थोड़ा सा देखने की कोशिश करते हैं। जैसे कि ये लिखिए, क्या लिखा हुआ है, let's say y is equals to x plus two, है ना। मैं देख लेता हूँ एक सेकंड, है ना, ये है या नहीं। जैसे कि x जब ज़ीरो होगा तो y टू हो जाएगा, और जब y ज़ीरो होगा तो x माइनस टू हो जाएगा। बहुत बढ़िया, ये आपकी सही लाइन बनी है। अब सुनिएगा ध्यान से, काम की बात है। एक बात बताओ, एक छोटी सी बात बताओ, इस लाइन की स्लोप कितनी है? इस लाइन की स्लोप m x plus c अगर कंपेयर किया जाए तो इस लाइन की जो स्लोप है वो है वन। क्या ये बात आपको समझ आ रही है? वन का तात्पर्य क्या है, वन का सिग्निफिकेंस क्या है? आप कह रहे हो सर किसी भी स्ट्रेट लाइन पे अगर आप रेट ऑफ चेंज ऑब्जर्व करना चाहो y का x के रिस्पेक्ट में, तो आप ये कहना चाह रहे हो वो उसकी स्लोप जितना ही होता है। जी हाँ, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ वो समझाना चाह रहा हूँ, ध्यान से समझो इस पॉइंट को। आप एक बात बताओ, इस पर कहीं ना कोई कोई पॉइंट होगा, लेट्स से मैं एक पॉइंट ढूंढता हूँ, कहीं भी आपकी मर्जी से कोई सा भी रैंडम पॉइंट ले लेते हैं जो आपको ठीक लगे। जैसे मान लो मैंने एक रैंडम पॉइंट ले लिया, लेट्स से x की वैल्यू टू है ना, तो x की वैल्यू टू यहाँ कहीं होगी, लेट्स से x की वैल्यू मैंने टू ली है ना, और एक और पॉइंट ले लेते हैं, कुछ भी ले लेते हैं, जैसे कि ले लिया हमने क्या फोर, मैंने x की वैल्यू को और क्या ले ली, लेट्स से यहाँ टू है तो ये ले लिया फोर। अब बताओ टू पर ये कितना होगा सर? देखो टू पास किया तो टू प्लस टू कितना हुआ फोर, तो जैसे ही टू पास किया तो टू के लिए जो वैल्यू मिली वो कितनी मिली फोर। आप समझ पा रहे हो, मतलब मैंने निकाला एफ ऑफ टू तो कितना आया फोर। अच्छा एफ ऑफ फोर भी निकाल लो सर, एफ ऑफ फोर यानी फोर रखा तो कितना हो गया सिक्स, तो एफ ऑफ फोर कितना आ रहा है सिक्स। आप समझ रहे हो क्या? अब अगर मैं रेट ऑफ चेंज आपसे पूछूं, रेट ऑफ चेंज हमने निकालना सीखा है सर, वो क्या होता है f of four minus f of two. Rate of change क्या हो जाएगा भाई, f of four minus f of two divided by, divided by what, divided by four minus two, अरे x two minus x one, याद आया क्या? अच्छा sir f of four minus f of two कितना होगा six minus four, six minus four कितना होता है टू, और फोर माइनस टू कितना होता है सर, ये भी होता है टू, और टू अपॉइंट टू कितना होता है वन। मैं बस आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि इस लाइन में y जिस रेट से चेंज हो रहा है ना, वो x के रिस्पेक्ट में वन यूनिट से चेंज हो रहा है। इस वन यूनिट को और अच्छे से हम समझते हैं। देखो वन यूनिट का मतलब क्या है, ध्यान से सुनना।
जब x आपका टू से फोर हुआ तो y फोर से सिक्स हो गया। देखो एक और एग्जाम्पल लेता हूँ, जैसे बीच में कहीं ना कहीं क्या रहा होगा, थ्री रहा होगा। बताओ थ्री पे कितना होगा, जब मैंने निकाला let's say f of three, तो एफ ऑफ थ्री कितना रहा होगा जरा बताओ। एफ ऑफ थ्री जब हमने निकालना चाहा तो सर सिंपल सी बात है, एफ ऑफ थ्री आप देखो कितना हो रहा है, थ्री यहाँ रखो तो थ्री प्लस टू कितना, फाइव। आप बात समझ रहे हो क्या सर? अगर x वन यूनिट से चेंज हो रहा है, जैसे टू से थ्री हुआ तो y भी तो वन यूनिट से चेंज हो रहा है, फोर से फाइव। जब x थ्री से फोर हुआ, जब x थ्री से फोर हुआ तो y कितना हो गया सर, y फाइव से सिक्स हो गया। तो जो रेट ऑफ चेंज है वो कितना है, वन। वन का मतलब क्या हुआ, अगर x वन यूनिट से चेंज होगा तो y भी वन यूनिट से चेंज होगा। आप समझ रहे हो, one time one one. I hope आपको बात समझ आ रही है। यही इस बात का मतलब है कि स्ट्रेट लाइन में जो रेट ऑफ चेंज है वो आप सिर्फ स्लोप से निकाल सकते हो। क्या आपको बातें समझ आ रही हैं? मैं बस अभी आपको सिर्फ differentiation का एक बेसिस एलिमेंट देना चाह रहा हूँ कि स्ट्रेट लाइन के थ्रू मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ रेट ऑफ चेंज। ऑल्दो हम सिर्फ स्ट्रेट लाइन की बात नहीं करेंगे, हम दुनिया के सारे फंक्शंस की बात करेंगे कि उन पर रेट ऑफ चेंज कैसे ऑब्जर्व किया जाता है, differentiation कितनी आसानी से बात किया जाता है, जिसको लेकर अभी हम इतनी मेहनत कर रहे हैं। ये सच कहूँ तो differentiation इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं है जो ये अभी हम कर रहे हैं। ये तो बस differentiation आपको समझाने की कोशिश की जा रही है कि differentiation होता क्या है, एक स्ट्रेट लाइन के एग्जाम्पल से बस, कि रेट ऑफ चेंज का मतलब क्या होता है। अभी बस आपके ब्रेन में ये थॉट फीड किया जा रहा है रेट ऑफ चेंज का मतलब। अगर ये बात स्ट्राइक कर गई ना, आप बहुत कुछ चीज़ें अच्छे से समझ जाओगे। मैं रेट ऑफ चेंज के साथ लिमिट को इंट्रोड्यूस करके एक नई चीज़ बनाऊंगा जो कि होगी differentiation, यानी differentiation के सारे फॉर्मूले और कई सारी चीज़ें आप जनरलाइज करके बस फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में आंसर ला दोगे। हम उस पर आएंगे, पर पहले आपको रेट ऑफ चेंज समझ आ रहा है, ये हमारे लिए बहुत क्रूशियल स्टेटमेंट है कि आपको रेट ऑफ चेंज समझ आए। चलो और चीज़ें समझते हैं। वो यही सारी बातें यहाँ पर कहने की कोशिश कर रहा था कि अगर आपका x से x प्लस डेल्टा x आप जाते हो तो f of x plus delta x से आप f of मतलब f of x से आप f of x plus delta x पर जा रहे हो, मतलब x में कुछ बढ़ोतरी करी तो y में भी होनी स्वाभाविक है, जो भी होगा चेंज होगा, मुझे नहीं पता बढ़ेगा या घटेगा, मुझे ये पता है चेंज होगा, और चेंज नहीं भी होगा तो देख लेंगे जो भी होगा। पर इस तरीके से चीज़ें होंगी। और इस तरीके से मैंने कुछ देखा कि सर जब x को चेंज किया जाए तो ओवरऑल उसमें जो चेंज आता है वो स्लोप जितना आता है, वो उसमें स्लोप जितना चेंज आता है। आई रिपीट माई स्टेटमेंट. और स्लोप को हम जानते हैं वो क्या होती है, टेन थीटा। मतलब अगर मैं y में चेंज ऑब्जर्व कर रहा हूँ, जिसे मैं कहता हूँ डेल्टा y, तो x में चेंज के रिस्पेक्ट में, आई होप आप समझ पा रहे हो, delta y upon delta x का क्या मतलब है इसको समझना। ये चेंज का साइन है मैथमेटिकली। मतलब सर जब आप लिख रहे थे f ऑफ कितना, x plus delta x minus f of x, है ना, और डिनोमिनेटर में जो आप लिख रहे थे क्या, आप x प्लस डेल्टा x तक चले गए थे, कहाँ से, x से, तो ये आपका f of x two minus f of x one upon x two minus x one. तो ये जो चेंज है y में जो बदलाव आ रहा है, आप समझ रहे हो y में जो बदलाव आ रहा है का मतलब क्या होता है, जैसे यहाँ पर X को कुछ बदला, उसे अगर आपने कहा डेल्टा x, तो उसके रिस्पेक्ट में y भी कुछ बदला, वो क्या हुआ, उसे हमने कह दिया डेल्टा y। तो ये जो delta y upon delta x जो एक नई नींव रखी जा रही है ना, यही differentiation का बेसिक फाउंडेशन मैं बिल्ड कर रहा हूँ, है ना। ये बात आपको थोड़ी बहुत समझ आ रही है कि y में जो चेंज हो रहा है, डेल्टा मतलब चेंज, किसके रिस्पेक्ट में, x के चेंज के रिस्पेक्ट में, कि जैसे जैसे x बदलेगा y कैसे बदलेगा, इस बात को समझने के लिए हम differentiation की हेल्प लेंगे। ये बात आपको समझ आ रही है क्या? कोई परेशानी उस बात में? यही सारी बातें लिखी गई हैं। तो स्ट्रेट लाइन में तो जाहिर सी बात है उस लाइन की स्लोप ही rate in change in y, I repeat my statement, उस लाइन की स्लोप ही चेंज इन y होता है विद रिस्पेक्ट टू x। जो एक्स वाई के सॉरी जो y के चेंज होने का रेट होता है x के रिस्पेक्ट में, वो लाइन के लिए उसकी स्लोप ही होती है। क्यों होती है और थोड़ा क्लैरिटी से समझेंगे, पर ये ग्राफिकल, ये ज्योमेट्रिकल तरीका समझ आया है, इसमें तो कोई परेशानी नहीं है। थोड़ी और चीज़ें क्लियर करते हैं, गौर से सुनिएगा ध्यान से, है ना। मतलब अगर किसी भी लाइन पर कोई पॉइंट ए और बी है तो उसको लेकर हम ये बात कह सकते हैं, यानी मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि ये हमेशा आपका ट्रू रहेगा। अब अगर मैं अब अगर मैं अब अगर मैं किसी एक बहुत ज़रूरी बात की बात करूँ तो ये बात आपको याद रखनी है, ये बात आपको स्पष्ट तौर पर याद रखनी है, क्योंकि इसी से सारी कहानी बिल्ड होगी। क्या कि अगर डेल्टा एक्स जीरो को अप्रोच करे, डेल्टा एक्स के जीरो अप्रोच करने का मतलब ये हो जा रहा है कि अब आपका जो डिफरेंस है वो काफ़ी कम है। डिफरेंस काफ़ी कम है तो क्या सर, मतलब कुछ तो कारण होगा ना इसका। इसका कारण अब आपको काम आएगा कि जब आपका फंक्शन महज एक स्ट्रेट लाइन ना होकर कुछ भी हो जाए। बहुत ध्यान से सुनिएगा, जहां हमने शुरुआत की थी इस लेक्चर की, जैसे हमने एक्स स्क्वायर लिया था या कोई भी फंक्शन हो, तो हर फंक्शन स्ट्रेट लाइन हो ये तो ज़रूरी नहीं है। तो क्या अगर फंक्शन स्ट्रेट लाइन नहीं है तो फंक्शन कुछ भी हो सकता है। अब उस बात पर मैं आपको बात करना चाह रहा हूँ कि अगर डेल्टा एक्स जीरो हो तो क्या खास बात होगी। आई होप पहले तो ये आपको समझ आ रहा है कि अगर मैं delta y by delta x की बात करूँ for a straight line, delta y by delta x आपकी उस स्ट्रेट लाइन के स्लोप होती है। इस बात को याद रखना, इस बात से काफी कुछ हम कहेंगे। पहले पढ़ लेते हैं जो वो लिख रहा है। We can say that the slope of line is same for any segment of the line selected. Now consider the function y is equals to x, the graph of which is not a which is not a straight line. मान लो एक फंक्शन मुझे मिला जिसका ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन नहीं है। जैसे मान लो ये आपके पास कुछ इस तरीके से ये y axis है, है ना। बहुत ध्यान से सुनिएगा, बस इस पार्ट को अगर आप समझ गए तो आप differentiation को अच्छे से समझ जाएंगे और differentiation की एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग के साथ अपनी चीज़ों को सॉर्टेड रखेंगे, है ना। ध्यान से सुनते जाइएगा। जैसे मान लो मेरे पास यहाँ पर कुछ है, क्या है, एक एक फंक्शन, उस फंक्शन का ग्राफ कुछ ऐसा सा है, जैसे कि उस फंक्शन का ग्राफ मैं मान लेता हूँ, कुछ भी मैं बना लेता हूँ, जैसे कि मान लो उस फंक्शन का ग्राफ मेरे लिए कुछ ऐसा सा है। ये बात आप समझ पाए क्या? आप समझने की कोशिश करो। जैसे मैंने मान लो कुछ वैल्यूज़ ली, क्या लिया, जैसे कि मैंने एक x1 यहाँ लिया और x, x2 यहाँ लिया, है ना। x1 के लिए f ऑफ x1 यहाँ मिलेगा और x2 के लिए f of x2 somewhere around यहाँ मिलेगा। आप समझ रहे हो क्या? और अगर इन दोनों को मैंने ज्वाइन किया, इन दोनों को अगर मैंने ज्वाइन किया तो ऐसी एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी।
गौर से सुनते जाइएगा, बहुत मज़ेदार सी बात है। फिर मैंने क्या किया, सुनिएगा ध्यान से। फिर मैंने यहाँ पर इस x1 और x2 के बीच के डिफरेंस को कम किया। मैंने मान लो x1 को यहीं रखा, x2 को यहाँ ले आया, तो उसके करस्पॉन्डिंग मुझे x2 यहाँ कहीं मिल जाएगा। तो फिर मैंने f ऑफ x1 और f ऑफ x2 को मिलाया तो मुझे यहाँ कहीं कुछ मिलेगा। गौर से सुनिएगा, कुछ अच्छा सा आप देखेंगे। आप समझ रहे हो क्या? मैं x1 x2 लिख भी देता हूँ। ये x1 था, है ना, ये x2 था। x2 को और कम करके यहाँ लाए तो let's call it x3 for a while. फिर मैंने एक और x4 बनाया जिसमें मैंने x4 के लिए मैं डिफरेंस कम कर रहा हूँ, अगर आप मेरी बात समझ पा रहे हो तो। जो ये x1 और x2 के बीच का डिफरेंस है, जैसे आप कहने को कह रहे थे डेल्टा x, मैं डेल्टा x डिफरेंस को कम करता जा रहा हूँ, मैं डेल्टा x डिफरेंस को कम करता जा रहा हूँ। कम करने का मतलब क्या हुआ, मैंने एक और डिफरेंस के साथ और आगे बढ़ाया, तो मान लो मैंने यहाँ कहीं आया है, जब मैंने x4 बनाया तो क्या आपको दिख रहा है, मैं अगर कनेक्ट करूँ किसे, मैं अगर कनेक्ट करूँ f ऑफ x1 को f ऑफ x4 से, तो मैं देख पा रहा हूँ सर ये यहाँ कहीं आकर बनेगा। क्या आपको कुछ चीज़ अब समझ आ रही है कि आप कहाँ पहुँच रहे हो? ध्यान से देखो, मैं और क्लैरिटी आपको देने की कोशिश करता हूँ। जैसे आप थोड़ा और अंदर बनाते हैं, जैसे मान लो मैं यहाँ कहीं बना लेता हूँ, कहाँ कहीं बना लेते हैं भाई, जैसे कि मान लो हमने यहाँ कहीं बनाया, जैसे x5 मैंने लगभग लेट्स से यहाँ ले लिया, x1 के काफ़ी पास, x1 के काफ़ी पास हमने x5 लिया है ना। तो x5 मोटा मोटा मुझे कहाँ मिलेगा, यहाँ, यहाँ मतलब यहाँ। तो ये क्या रहा भाई, ये आपका रहेगा f ऑफ x5, आप सुन रहे हैं। और जब f ऑफ x1 और f ऑफ x5 ये वाले दो पॉइंट्स को मिलाया तो ये कुछ ऐसा आ रहा है। आपको दिख रहा है कि जैसे जैसे x1 मैं डेल्टा x मतलब x1 को जो बढ़ा के अगला मैं पॉइंट ढूंढ रहा था, अगर उसको मैं कम करना चाहूँ, मैं उसके डिफरेंस को कम करना चाहूँ, मतलब ये नियरेस्ट x1 के क्लोज ही रखूँ, मतलब x1 और ये जो अगला x लेना है जो कि x2, x3, x4, x5 है, इस डिफरेंस को अगर मैं कम करता चला जाऊँ तो मुझे ये जो डिफरेंस कम होते होते कहाँ तक आते हुए दिखेगा, ये डिफरेंस कम होते होते मुझे x1 और x5 का डिफरेंस कुछ इस तरीके से मिल रहा होगा कि वो जो लाइन सेगमेंट बनेगा, वो जो लाइन सेगमेंट बनेगा वो आपके इस कर्व को ओवरलैप करने लग जाएगा, आपके इस कर्व को ही ओवरलैप करने लग जाएगा। मैं एक छोटा सा पॉइंट आपको समझाता हूँ, बस एक हल्का सा आइडिया देने की कोशिश, ताकि आपको ये बात समझ आ जाए। ये आपका मान लो क्या है, ध्यान से सुनना, ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, बस यहीं से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और बात खत्म हो जाएगी। ये आपका एक कर्व है, है ना। अब इस कर्व में देखो, जब चीज़ें दूर थी, जब आपके x1 और x2 दूर थे, मतलब इस पर मैंने दो पॉइंट्स लिए, इस पर जब मैंने दो पॉइंट्स लिए और इन्हें जब ज्वाइन किया तो स्ट्रेट लाइन यहाँ कहीं जा रही है। जब इनको और क्लोज किया, जब इनको और क्लोज किया तो जैसे मान लो यहाँ कहीं दो पॉइंट्स सुने, तो यहाँ पर जब इन दोनों को ज्वाइन किया तो वो जो लाइन है वो आपके कर्व पर ही लाई कर रही है। आप मेरी बात समझ पा रहे हो? मैं आपसे बस ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर दो पॉइंट्स के डिफरेंस को, दो पॉइंट्स के बीच के डिफरेंस को कम कर दिया जाए, दो पॉइंट्स के बीच के डिफरेंस को कम कर दिया जाए, तो <clears throat> वो कर्व पर लाई करते हैं और वो कर्व के कर्वेचर से डाइवर्ट नहीं होते। जैसे देखो यहाँ पर इन दोनों को ज्वाइन करने वाली लाइन लगभग इस तरीके से जा रही थी और कर्व का कर्वेचर ये जा रहा था।
पर अगर मैं उस डिफरेंस को कम करता चला जाऊँ, ऑल्दो यहाँ पे भी बहुत माइन्यूट से लेवल पे अगर मैं बना के देखूंगा तो बिल्कुल छोटे से लेवल पे हल्का सा वो डाइवर्ट हो रहा होगा, पर मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि लिमिट का फायदा उठाते हैं। लिमिट का फायदा कैसे उठाते हैं? लिमिट ने हमें ये एबिलिटी दी है कि सर इस डिफरेंस को कम से कम कर दो, जीरो नहीं करना है पर बहुत कम करना है, बिल्कुल जीरो के पास। तो जितना जल्दी जल्दी जैसे जैसे जीरो की तरफ पहुंच रहा होगा उतना हमें फायदा हो रहा होगा कि ये डिफरेंस कम हो रहा होगा। तो है अभी भी दो पॉइंट्स, मतलब एक है x1 और एक है x2, पर उन दोनों के बीच का डिफरेंस कुछ ऐसा हो गया कि अगर स्ट्रेट लाइन से जोड़ा तो कर्व पर ही लाई कर रहा है। आप सुन रहे हो क्या? इस बात का बहुत गहरा, बहुत ज़रूरी मतलब है। अगर पहले तो ये बात आपको समझ आ रही है तो, तो हमारी कोशिश क्या है कि इस कर्व पर जो मैं दो पॉइंट्स ले रहा हूँ उनके बीच का डिफरेंस, उनके बीच का डिफरेंस मैं कम से कम रखना चाह रहा हूँ, क्योंकि वो जितने ज़्यादा दूर होंगे वो लाइन सेगमेंट उस कर्व पर लाई नहीं करेगा, पर जैसे जैसे वो पास आते जाएंगे उनको ज्वाइन करने वाला लाइन सेगमेंट उन कर्व पर लाई करेगा। इससे फायदा क्या होगा सर, कर्व पर लाई क्यों करवाना है, बात करते हैं। पर क्या ये कारण क्लियर है कि जैसे जैसे उनका डिफरेंस कम होगा उनको ज्वाइन करने वाली लाइन, वो जो लाइन सेगमेंट है वो उस कर्व पर लाई करेगा। ये बहुत क्रूशियल बात है अगर आपको ये बात समझ आई तो। अब डेल्टा एक्स को जीरो के अप्रोच करवाने वाली कहानी को मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। यही बात कि अगर आपके पास यहाँ पर एक कर्व है और उसमें आपके पास कुछ पॉइंट्स हैं और उनके डिफरेंस को आप कम करते चले गए और कम करते करते आपने देखा कि उनके डिफरेंस को जब आप कम करते चले गए, जैसे पहले ए और बी ये थे, फिर और कम हुए, फिर और कम हुए, और जैसे जैसे कम करते चले गए यानी उनके बीच के डिफरेंस को यानी डेल्टा एक्स को जब मैं कम करता चला गया, है ना, पहले डेल्टा एक्स यहाँ से यहाँ तक था, फिर हमने और कम किया और कम किया, तो करते करते यहाँ तक जब पहुँचा तो वो कर्व पर ही उनको ज्वाइन करने वाली लाइन लाई कर रही है। अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो मैं फिर से दिखा देता हूँ। आपके कर्व का कर्वेचर, जैसे ये था आपके कर्व का क्या कर्वेचर, ये आपका कर्व है, आप देख पा रहे हो ये आपका कर्व है ना, बहुत साफ तौर पर नहीं देख पाओगे। और ए और बी को ज्वाइन करने वाली लाइन भी यही है, तो यहीं पर जो ए और बी को ज्वाइन करने वाली लाइन है और कर्व का कर्वेचर है वो ओवरलैप कर रहे हैं। ये क्यों बता रहे हो सर, हमें ये बात समझ नहीं आ रही है कि किन्हीं दो पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन और कर्व का कर्वेचर ओवरलैप करे तो फ़ायदा क्या होगा। आपको फ़ायदा याद आएगा जब आप इस बात पर बात करोगे कि क्या किसी स्ट्रेट लाइन का अगर मुझे रेट ऑफ चेंज निकालना है तो उसके लिए मुझे कौन हेल्प करता है, उसकी स्लोप। उसकी कौन हेल्प करता है, उसकी स्लोप। तो अगर मुझे किसी कर्व का कर्वेचर देखना है, किसी कर्व का रेट ऑफ चेंज ऑब्जर्व करना है, तो उसमें मैं कुछ एक ऐसा कंस्ट्रेंट लगा दूं कि उस कर्व को कर्व की तरह ट्रीट करते ना हुए मैं उसे एक स्ट्रेट लाइन की तरह ट्रीट करने लग जाऊं। कब कर पाऊंगा? जब उसमें पॉइंट्स को मैं इस तरीके से देख रहा हूँ, जब उसमें मौजूद पॉइंट्स को मैं इस पर्सपेक्टिव से देख रहा हूँ कि उन पॉइंट्स के बीच का डिफरेंस बहुत कम है। तो जब किसी कर्व पर मौजूद दो पॉइंट्स का डिफरेंस बहुत कम कर दिया जाए तो वो टेक्निकली एक कर्व के बजाय स्पेसिफिकली स्ट्रेट लाइन तो बन रही होती है। आप समझो ना, आप किसी भी कर्व को नोटिस करो, मान लो एक कर्व है, अब ब्रॉडर पर्सपेक्टिव से हाँ ये घूमता हुआ कर्व है, पर अगर इसमें मैं ऑफकोर्स कोई कहेगा यहाँ से यहाँ तक देखोगे तो ये कर्व है, आप समझ रहे हो क्या, लेकिन बहुत छोटे लेवल पर देखूं, जैसे कि मैं बस यहाँ से यहाँ तक देखूं, तो क्या आपको ये सीधा सा ऑब्जर्वेशन नहीं आ रहा है कि हाँ सर ये एक स्ट्रेट लाइन की तरह दिख रहा है?
आपको बात समझ आ रही है हम ऐसा क्यों कर रहे हैं कि सर इसके करस्पॉन्डिंग यहाँ कहीं x1 होगा एक्स एक्सिस पर, यहाँ पर कहीं x2 होगा, तो x1 और x2 में जो डिफरेंस है वो बस हम कम से कम रखना चाह रहे हैं, क्योंकि डिफरेंस जितना कम से कम होगा उतना अच्छा, क्योंकि उस केस में कर्व कर्व ना रहकर हमारे लिए एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगा। और स्ट्रेट लाइन का रेट ऑफ चेंज ऑब्जर्व करना मैं जानता हूं कि स्ट्रेट लाइन का रेट ऑफ चेंज जो होता है वो कुछ नहीं होता है, वो होता है आपका डेल्टा, मतलब आई होप आप समझ पा रहे हो। स्ट्रेट लाइन में अगर रेट ऑफ चेंज देखना है तो ये x1 है और x2 क्या है, x2 है आपका, x2 है x1 plus delta x, आप सुन रहे हो क्या? तो उसी के करस्पॉन्डिंग यहाँ पर जो है पॉइंट, ये क्या है भाई, ये होगा आपका f ऑफ x1, और ये जो पॉइंट है ये क्या होगा, ये होगा f ऑफ, है ना, मैं x1 कह रहा हूँ, चलो x ही कह लेते हैं इसे, अगर मैं x ही कह लूँ तो चलेगा क्या? आई होप आपको कोई परेशानी नहीं है, चलो x1 ही रख लेते हैं, मतलब कुछ बदलेगा नहीं, बस आप चीज़ें समझना। ये पॉइंट क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा, आप इसे कहना चाहें तो कह लें f ऑफ x two, आप इसे कहना चाहें तो कह लें f ऑफ x two, या फिर आप इसे कहना चाहें तो कह लें f of x one plus delta x. अब मेरी बात को प्लीज़ समझने की कोशिश करना, मैं जो रेट ऑफ चेंज की बात करता आया हूँ आपसे वो यही है कि ये आपका क्या है भाई y1 और ये आपका क्या है y2। तो y में जो चेंज हो रहा है, आई होप आप देख पा रहे हो, y में जो चेंज हो रहा है उसे हम क्या कहते हैं डेल्टा y, और x में जो चेंज हो रहा है उसे हम क्या कहते हैं डेल्टा x। y में जो चेंज हो रहा है उसे आप क्या कहोगे y2 two minus y one, x में जो चेंज हो रहा है उसे आप क्या कहोगे x two minus x one. गौर से सुनिएगा, लेकिन इस चेंज पर एक कंस्ट्रेंट लगाना बाकी है। वो कंस्ट्रेंट क्या है सर कि लिमिट डेल्टा x जो है आपका, जो डेल्टा x जो है वो जीरो की तरफ अप्रोच करे। तो अगर उस पर मैंने कंस्ट्रेंट लगा दिया कि जो डेल्टा x जो आपका है अगर वो जीरो को अप्रोच करने लग जाए, ये मैं लिमिट कंस्ट्रेंट अगर लगा दूं तो एक कर्व स्ट्रेट लाइन की तरह बिहेव करेगा। इसका क्या मतलब है, पहले तो मैंने इस पर क्या कंस्ट्रेंट लगाया कि x जो है, जो डेल्टा x है, वो डिफरेंस कम से कम हो, तो ये कर्व कर्व ना होकर एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगा। इसका क्या मतलब है उस पर बात करते हैं, पर सुनिएगा ध्यान से। जब ये हो रहा है तो y2 two minus y one मतलब क्या, मतलब मैं x1 को x ही लिख दे रहा हूँ, घबराना मत, x1 ही लिख लेता हूँ, चलो है ना, कोई दिक्कत नहीं। F of x one plus delta x minus कितना, f of x one upon में x two minus x one, तो एक्स टू ये है, एक्स वन ये है, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा x one plus delta x minus x one, x one से एक्स वन कैंसिल, तो जो एक्सप्रेशन बच रहा है वो क्या बच रहा है इससे देखना, ये बच रहा है लिमिट, है ना, delta x approaches zero, numerator में f of x one plus delta x minus f of x one, और डिनोमिनेटर में जो बच रहा है वो आपका एक्स वन से एक्स वन कैंसिल और डेल्टा एक्स। मेरा आपसे बस ये कहना है, इस एक्सप्रेशन को गौर से देख लीजिए, क्योंकि ये एक्सप्रेशन आपके पूरे कैलकुलस की कहानी बदल कर रख देगा और बिल्ड कर देगा एक नया कंसेप्ट। पहले तो ये समझो कि किसी भी कर्व का जब मैं रेट ऑफ चेंज ऑब्जर्व करने गया तो मेरे लिए वो चेंज ऑब्जर्व करना मुश्किल था, क्योंकि वो कर्व था। मैं किसका रेट ऑफ चेंज निकालना चाहता हूँ, एक स्ट्रेट लाइन का, क्योंकि वो मेरे लिए बहुत आसान था, स्लोप से मैं देख पा रहा था। तो मैं कह रहा हूं अगर कर्व में भी मैं स्लोप वाला कंसेप्ट यानी स्ट्रेट लाइन वाला कंसेप्ट इंट्रोड्यूस कर दूं तो क्या उसका भी रेट ऑफ चेंज ऑब्जर्व किया जा सकता है? जी हाँ, पर वहां पे हमें क्या करना पड़ा, हमने बस एक कंडीशन लगाई कि y two minus y one upon x two minus x one rate of change होता है, लेकिन ये जो x two minus x one है, इनमें जो एक्स वन और एक्स टू में डिफरेंस है वो सर कम से कम रखना।
क्योंकि <clears throat> अगर ये डिफरेंस कम नहीं रहा तो ये कर्व रहेगा, स्ट्रेट लाइन नहीं बनेगा। पर अगर ये डिफरेंस कम हो गया तो एक कर्व ना होकर एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगा, और स्ट्रेट लाइन का रेट ऑफ चेंज हम जानते हैं क्या होता है, स्लोप, जो कि हम इस तरीके से निकाल पा रहे हैं। तो ये ऑफ कोर्स है वही y two minus y one upon x two minus x one, किसी स्ट्रेट लाइन की स्लोप, लेकिन बस एक कंडीशन के साथ कि इस कर्व में, जब इस कर्व के लिए आप देख रहे हो तो वो जो डिफरेंस है x two minus x one वो कम से कम हो। X two minus x one मतलब एक्स वन को थोड़ा सा बढ़ा के एक्स टू तक आया था मैं, तो जो एक्स टू तक आने के लिए जो एक्स वन मैंने कोई वैल्यू ऐड की थी वो वैल्यू कम से कम हो, छोटी से छोटी, इनफाइनाइटली स्मॉल पॉजिटिव वैल्यू। क्या ये बात आपको पल्ले पड़ रही है? क्या ये बात आपको डाइजेस्ट हो रही है जो थोड़ी बहुत समझाने की कोशिश की जा रही है? एक बार इनके पर्सपेक्टिव से भी समझते हैं। Line segment joining different pairs of point A and B on the graph has different slopes. लेकिन अगर मैं ऐसा कुछ करने की कोशिश करूं कि डेल्टा एक्स को मैं जीरो की तरफ बढ़ाऊं तो ग्रेजुअली वो पास आने लग जाएंगे, और जब वो ग्रेजुअली पास आने लगेंगे तो मुझे ये दिखेगा कि वो जो लाइन सेगमेंट बन रहे हैं उनमें किसी ना किसी पॉइंट पर मैं उस पॉइंट पर एक यूनिक टेंजेंट बना पाऊंगा। आप सुन रहे हो इस बात को थोड़ा और अच्छे से समझ से सुनना। Suppose we want to find the slope of curve at point A. मैं क्या करना चाह रहा हूँ, इनकी कंडीशन को समझना। यहाँ पर एक कर्व है, बहुत बढ़िया सर। अब इस कर्व में मान लो यहाँ पर एक पॉइंट है, मैं इस पॉइंट पर इसकी स्लोप निकालना चाहता हूँ। तो किसी कर्व की स्लोप का मतलब क्या होता है पहले वो समझते हैं। किसी भी कर्व की स्लोप का मतलब होता है कि उस पॉइंट पर उस कर्व की आप टेंजेंट बना दीजिए। आई रिपीट, उस पॉइंट पर उस कर्व की आप टेंजेंट बना दीजिए, और जो ये टेंजेंट आपने बनाई है इस टेंजेंट की जो स्लोप होगी वही इस कर्व की इस पॉइंट पर स्लोप होगी। पहले तो ये बात समझ आई या नहीं? आई रिपीट, कभी भी कोई कहे कि ये जो कर्व है, इस कर्व को मैं कहता हूँ एफ ऑफ एक्स, इस कर्व की इस पॉइंट ए पर स्लोप बताओ, तो स्लोप का मतलब होता है कि इस कर्व की इस पॉइंट पर एक टेंजेंट ड्रॉ कर दीजिए, और उस टेंजेंट की जो स्लोप होती है वही इस कर्व की इस पॉइंट पर स्लोप होती है। तो इस पॉइंट तक अगर आना है तो जैसे मान लो मैं इस पॉइंट को कहता हूँ एक्स एक्सिस पर ये जो है इसका कोऑर्डिनेट है एक्स, तो इससे थोड़ा सा मैं आगे जाता हूँ, इतना आगे मत जाना, बिल्कुल पास में जाना, बिल्कुल बिल्कुल एकदम पास, है ना, जैसे कि ये है ना। तो एक्स में थोड़ा बहुत कुछ ऐड किया तो ये क्या बन गया भाई, एक्स प्लस डेल्टा एक्स, है ना। अब सुनना ध्यान से, ए पर जो पॉइंट है उसकी वैल्यू क्या होगी, एफ ऑफ एक्स, और यहाँ पर ये जो पॉइंट है इसकी वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू होगी f of x plus delta x. मेरा ये कहना है, कहने को अगर आप थोड़ा बहुत जूम इन करके देखोगे तो ये पॉइंट जो है और इस लाइन पर जो लाई करने वाला पॉइंट है वो बहुत दूर है। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर एक पॉइंट लेता हूँ, लेट्स से एक्स टू, मैं क्या ले लेता हूँ जैसे एक्स डैश, तो एक्स डैश के करस्पॉन्डिंग देखोगे तो ये पॉइंट और ये पॉइंट में बहुत डिफरेंस है, ये दोनों काफ़ी दूर हैं, मान ली सर ये बात। लेकिन अगर यहीं पर मैं इन दोनों को देखूं, जैसे जैसे मैंने ये डिफरेंस कम किया, देखो यहाँ पे डिफरेंस बहुत ज़्यादा था लेकिन यहाँ पर डिफरेंस और कम किया और कम किया, तो जैसे जैसे डिफरेंस कम होता जाएगा इन दोनों पॉइंट्स के बीच में, वैसे वैसे पॉइंट पास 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 आता जाएगा और ऐसे ऐसे करते करते इसके पास आ जाएगा, और जब इसके पास आ जाएगा तो ये पॉइंट इस स्ट्रेट लाइन पर भी लाई करेगा।
आप सुन रहे हैं, ये पॉइंट इस स्ट्रेट लाइन पर भी लाई करेगा। और इस स्ट्रेट लाइन की स्लोप निकालने का तरीका क्या है कि सर इस स्ट्रेट लाइन पर अगर दो पॉइंट्स मुझे पता चल जाएं, जैसे कि एक्स वन वाई वन और क्या एक्स टू वाई टू, अगर इस स्ट्रेट लाइन पर ये दो पॉइंट्स लाई करते हैं तो इस स्ट्रेट लाइन की स्लोप को मैं कहता हूँ y two minus y one upon x two minus x one. ये हमने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पढ़ा है जो कि आप सबको पता होगा। तो सर यहाँ पर कैसे निकालेंगे, तो मेरा कहना है इस लाइन पर एक पॉइंट तो ये लाई कर रहा है, कब, जब वो डिफरेंस बहुत कम है, जब वो डिफरेंस बहुत कम है, और एक पॉइंट ये ऑलरेडी था तो x1 और x2 मिल गए और y1 और y2 भी मिल गए, पर कंडीशन क्या है, ये डिफरेंस काफ़ी कम हो, ये काफ़ी क्लोज हो। तो मैं बस आपसे बार बार इतनी सी बात कहना चाह रहा हूँ कि y2 क्या रहा, f of x plus delta x, y1 क्या रहा, f of x, x2 क्या रहा, x2 रहा x प्लस डेल्टा x, और x1 क्या रहा, x। इन सब बातों में एक बात जो सबसे ज़रूरी ही कि सर वो डिफरेंस कम से कम हो। जब आप x1 से x2 तक गए तो x2 तक जाने के लिए जो आपने थोड़ा सा इसको बढ़ाया वो बिल्कुल थोड़ा सा बढ़ाना, एकदम कम से कम, और कम से कम डिफाइन नहीं कर सकते ना कितना कम, तो हमने उसको लिमिट के कंसेप्ट से समझा, x अप्रोचेज जीरो। और अगर इसे थोड़ा ध्यान से देखा जाए तो देखो ध्यान से y two minus y one upon x two minus x one, बशर्ते डेल्टा एक्स जीरो को अप्रोच करे। और इसे थोड़ा दोबारा मैं लिख दूँ तो ये क्या बन जा रहा है, ये बन रहा है limit delta x approaches zero. Numerator में तो कोई ज़्यादा खास बदलाव होने का स्कोप दिख नहीं रहा है, f of x plus delta x minus कितना, f of x divided by ये डेल्टा एक्स बच जाएगा क्योंकि एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ क्या बचेगा, डेल्टा एक्स। आप सुन रहे हो क्या? अब ये जो एक्सप्रेशन दिख रहा है ना, प्लीज़ इस बात को ध्यान से देखिए, इस एक्सप्रेशन ने पूरे कैलकुलस को बदल के रख दिया है। ये एक्सप्रेशन में वो पावर है कि आपको पूरा कैलकुलस बहुत अच्छे से दिखा देगी। यहीं से वो फाउंडेशन बना है आपके किसका, differentiation का, फिर इंटीग्रेशन का, और हर एक चीज़ जो कैलकुलस में हुई है, जो मज़ेदार से इन्वेंशंस, डिस्कवरीज या काफ़ी सारी चीज़ें हमने जो एक्सप्लोर की हैं, वो सब कुछ यहीं से क्रिएट हुई हैं। कैसे, आप ग्रेजुअली समझते चले जाएंगे, पर इस इस एक्सप्रेशन की बहुत ज़्यादा अहमियत है अगर आप differentiation को समझना चाहते हैं तो। और टेक्निकली यही डिफरेंशिएबिलिटी का भी फाउंडेशन यानी बिल्डिंग ब्लॉक बनेगा। पहले तो पॉइंट समझो, पॉइंट क्या है ध्यान से सुनना। पॉइंट ये है जनाब कि ये है y2, ये है y1 और डिनोमिनेटर में x2 minus x one. तो ये किसी लाइन की स्लोप है। किस लाइन की स्लोप है? वो इस लाइन की स्लोप है। टेक्निकली लाइन की स्लोप के बजाय मैं इसे कहूँगा कि इस कर्व की इस पॉइंट पर स्लोप है, और इस कर्व की अगर इस पॉइंट पर ये स्लोप मिल गई है तो टेक्निकली मुझे पता चल गया है इस कर्व का रेट ऑफ चेंज इस पॉइंट पर। आप सुन रहे हो, किसी कर्व का रेट ऑफ चेंज, क्योंकि वो लाइन जब यहाँ से यहाँ तक ये गया, जब यहाँ से यहाँ तक गया, तो इस कर्व का ये रेट ऑफ चेंज ही तो है, इस कर्व का ये रेट ऑफ चेंज ही तो है। आप देखो ना, जब x, x, x1 से x2 तक गया तो y1 से y2 तक आप गए, तो जो चेंज आप ऑब्जर्व कर रहे हो वो एक स्ट्रेट लाइन से मुझे पता चल रहा है। तो चाहे तो आप उसे उस पॉइंट पर ड्रॉ की गई टेंजेंट की स्लोप कह लें, या फिर उस कर्व का रेट ऑफ चेंज कह लें उस पर, उस वेरिएबल के रिस्पेक्ट में जिस पर वो कर्व डिपेंड करता है, मतलब change in y with respect to x. आप सुन रहे हैं, बहुत ध्यान से सुनेगा, मैं आपको differentiation समझाना चाह रहा हूं, गौर से सुनते जाइएगा।
<clears throat> Slope of the curve at point A is same as the slope of the tangent to the curve at point A. Now we consider tangent at point A as chord AB when point B is very close to A. सबसे ज़रूरी बात बस यही, और यही डेल्टा x अप्रोचेस जीरो की नींव रखता है अगर आप मेरी बात सुन रहे हो। So that the length of chord AB is negligible, almost small, infinitely small. For that we drag point B on the curve towards A. तो A के काफी क्लोज लेना चाह रहा हूं मैं, यानी हम डेल्टा x जो A और B के बीच में डिफरेंस है x एक्सिस पर, उस डिफरेंस को कम से कम करना चाह रहे हैं। मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, डेल्टा x को इनफाइनाइटली स्मॉल यानी डेल्टा x अप्रोचेस जीरो करना चाह रहा हूँ। तो कॉर्ड ए बी किसकी तरह बिहेव करने लग जाएगी, उस कर्व की ए पॉइंट पर ड्रॉ की गई टेंजेंट की। यही बात मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ। इस ए पॉइंट पर ड्रॉ की गई टेंजेंट, ये बी पॉइंट है, इस बी पॉइंट को इतना पास लाया है, इतना पास लाया है कि वो कॉर्ड ए बी इसकी, अच्छा अगर यहाँ होता तो क्या होती, ये ऐसी एक कॉर्ड होती, फिर यहाँ लाता तो और ऐसी बनती, ऐसी बनती, ऐसे बनाते बनाते मैंने इसको बिल्कुल पास में लेकर आया। और इस तरीके से हमारी ये chord A B, A B होते होते जब बी इतना पास आ गया ए के, तो वो टेक्निकली क्या कहलाने लगी, इस कर्व की ए पॉइंट पर ड्रॉ की गई टेंजेंट। क्या ये बात आपको समझ आई? यहाँ से अगर मैं आगे बढ़ूँ तो for any position of point B on the curve, slope of chord AB is going to be what? y2 minus y1 upon x2 minus x1. y2 f of x plus delta x, f of x, x plus delta x minus x. यहाँ पे x x कैंसिल तो डेल्टा x, यानी कि जो चेंज है y में, जिसे उसने क्या कह दिया, डेल्टा y या delta of f of x, किसके रिस्पेक्ट में, x के रिस्पेक्ट में। पर कब, जब आपका x यानी जो चेंज है यानी डेल्टा x किसे अप्रोच करे, जीरो को। इस एक्सप्रेशन को, इस एक्सप्रेशन को हम क्या कहते हैं, change in y with respect to x for any curve. I repeat my statement, जो डेल्टा एफ ऑफ एक्स है वो चेंज है किसमें, एफ ऑफ एक्स में। कब, जब x x से डेल्टा x यूनिट्स बढ़ जाता है, तो उस केस में, उस केस में पॉइंट बी ए के काफ़ी क्लोज आ जाता है, तो वो ए बी जो कॉर्ड है वही आपके ए पॉइंट पर उस कर्व की स्लोप बन जाती है। तो मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि ये जो एक्सप्रेशन आपका बन रहा है, इस एक्सप्रेशन को मैं अच्छे से लिख देता हूँ, जिसे आप कह रहे हो क्या, delta of f of x upon delta x. Delta of f of x upon delta x का क्या मतलब कि जब x में बदलाव हुआ, चेंज यानी डेल्टा, तो y में कैसे बदलाव हो रहा है यानी डेल्टा। तो एफ ऑफ एक्स का डेल्टा मतलब f of x plus delta x minus f of x, है ना। जब x को डेल्टा x यूनिट बढ़ा दिया तो इसमें एफ ऑफ एक्स में ये बदलाव हुआ, और x में क्या चेंज हो रहा है, x क्या है आपका, x प्लस डेल्टा x, ये आपका x2 है और आपका x तो x ही है। आई होप ये बातें कंफ्यूज नहीं कर रही हैं। पर ये सब बातें कब करनी है सर, ये सारी बातें आप तब करिएगा जब आपका डेल्टा x जो है, जब आपका डेल्टा x जो है वो किसे अप्रोच करे, जीरो को। जब आपका डेल्टा x जो है वो किसे अप्रोच करे, जीरो को। इसी बात को कहने का ये तरीका हो जाता है भाई कि ये आपके इस कर्व की क्या बन जाती है, उस पॉइंट पर ड्रॉ की गई टेंजेंट की स्लोप, यानी उस कर्व की स्लोप। और अगर मुझे किसी कर्व की स्लोप पता चल जाए तो उसे मैं कहूँगा d d x of f of x. मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, बहुत ध्यान सुनिएगा, आप इसे ऐसा भी लिख सकते हैं d of f of x of d x. ये यही बात है, बस इस बात को लिखने का तरीका कि हम बार बार इतना बड़ा एक्सप्रेशन तो लिखेंगे नहीं, पर कुछ तो लिखेंगे, तो जो आसान तरीका है उसे हमने ये बनाया। अब इसका मतलब क्या है? इसका साफ सा मतलब बस इतना सा है कि एफ ऑफ एक्स कर्व में जो चेंज हो रहा है किसके रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में, उसे ऑब्जर्व करने का तरीका, मैथमेटिकली नोट करने का, जैसे ऐड करना होता है तो हम एक साइन बनाते हैं, कैसा प्लस साइन, हमें मल्टीप्लाई करना होता है तो ऐसा कुछ बनाते हैं। तो सिग्नेचर देना मैथमेटिक्स का काम है कि जब आप एफ ऑफ एक्स में एक्स के रिस्पेक्ट में चेंज ऑब्जर्व करना चाहें तो मैथमेटिकली आप उसे लिखेंगे d of f of x upon d x. उसकी कहानी क्या है ये पूरी, क्या आप ये बातें डाइजेस्ट कर पा रहे हैं यहाँ तक? पहले ये बताइए, differentiation के मीनिंग को समझने में तो कोई डाउट नहीं है। यहाँ से आगे देखो, पहले ये सारी चीज़ें समझ लेते हैं और देख लेते हैं जो जो बातें कही गई हैं वो क्या है। D of f of x means very small change in value of f of x produced by very small change in d x. I hope ये बात आपको रियलाइज हो रही है, ऑफ एक्स एंड डेल्टा, है ना। थीटा इज व्हाट, डेल्टा के बजाय पहले थीटा की बात करते हैं। थीटा क्या है? जो उस पॉइंट पर हम टेंजेंट ड्रॉ कर रहे थे उसने पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ क्या एंगल बनाया है। इसका क्या मतलब है साहब? इसका मतलब है उस टेंजेंट की स्लोप। किस टेंजेंट की? जिस पॉइंट पर ये आप चेंज ऑब्जर्व कर रहे हैं, जिस पॉइंट पर आप ये चेंज ऑब्जर्व कर रहे हैं। मतलब मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि एक पॉइंट पर जहां पर x में थोड़ा सा चेंज किया जाए तो y में क्या चेंज आ रहा है उसे मैं ऑब्जर्व कर रहा हूं, किससे? D of f of x upon d of x से। उसे मैं किससे ऑब्जर्व कर रहा हूं? D of f of x, जिसे आप कहना चाहें तो d of y upon d of x भी कह सकते हैं। डी ऑफ वाई मतलब y में जो चेंज हो रहा है, डी ऑफ एक्स मतलब x में जो चेंज हो रहा है। तो x में चेंज होने पर y में क्या चेंज हो रहा है वो हम dy by D x से कह रहे हैं, जिसे मैंने अभी फिलहाल टेन थीटा भी प्रूव होते हुए देखा। तो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ भाई, मैं आपसे सिंपल सी बात कहना चाह रहा हूँ, ये जो रेशो है d of f of x upon d x, इसे हम कहते हैं एफ ऑफ एक्स का डेरिवेटिव, इसे हम कहते हैं एफ ऑफ एक्स का derivative with respect to x. और इसका मतलब क्या है ये आई होप अब क्लियर है। फिर क्या, which is same as slope of tangent to the curve at point A. Believe me, बस यही बात क्रक्स है आपके फिलहाल कैलकुलस के इस पार्ट के बिगिनिंग का कि differentiation क्या होता है। किसी भी कर्व के differentiation का मतलब है उसका derivative with respect to x, जिसे आप कहते हैं d y by d x, जिसे आप d of f of x upon d of x भी कहते हैं, ये आपका रेशो हो जाता है। और इस रेशो में इन्हें हम लेबनीज कोफिशिएंट भी कहते हैं, उसमें डेल्टा थोड़ा एक अलग बन जाएगा, वो एक अलग कहानी है। पर ये जो आपका डेरिवेटिव आ रहा है एफ ऑफ एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में, इसे आप उस पॉइंट पर ड्रॉ की गई टेंजेंट की स्लोप भी कहते हैं। इस प्रूफ में तो कोई परेशानी नहीं है, ये जो बात अभी तक हमने डिस्कस की है इस बात को समझने में तो कोई दिक्कत नहीं है। मैं बहुत बहुत एम्फेसिस देकर ये बात समझाना चाह रहा हूँ क्योंकि बस ये बात क्लियर हो जाए ना तो कहानी हमारी आगे बढ़ पाएगी। फिर क्या, हम जो रेशियो डिस्कस कर रहे हैं d y by d x या d of f of x upon d x, इसे हम कहते हैं डिफरेंशियल कोफिशिएंट भी। Derivative of f of x with respect to x is also written as f dash x. मतलब अगर इसे मैं डिफरेंशिएट कर रहा हूँ, इसे जब मैं डिफरेंशिएट कर रहा हूँ यानी मैं डी डी एक्स कर रहा हूँ, किसका ले रहा हूँ भाई, एफ ऑफ एक्स का, है ना, जिसे आप क्या कहते हैं, जिसे आप d y by d x भी कहते हैं। तो एफ ऑफ एक्स का जो डेरिवेटिव है उसे मैथमेटिकली एफ डैश एक्स से भी डिनोट किया जाता है। मतलब एफ ऑफ एक्स का डेरिवेटिव, मतलब एफ ऑफ एक्स में change with respect to x, it is also noted, denoted और written as f dash x. What does it mean? F of x का डेरिवेटिव, याद रखेंगे आप ये बात। तो यहाँ पर एक सॉर्टेड सी बात की जाए तो अगर डेल्टा एक्स को मैं थोड़ी देर के लिए एच से डिनोट कर दूँ, है ना, डेल्टा एक्स थोड़ा कंफ्यूजन वाला है हमारा, तो हमारा एक्सप्रेशन क्या था याद करिए, वो था x plus delta x minus f of x upon x plus delta x minus x, यानी वो क्या बन जा रहा था डेल्टा एक्स, और आपने यहाँ पर डेल्टा एक्स को छोटे से छोटी वैल्यू पॉसिबल बनाए रखा था, तो यानी उसे जीरो से अप्रोच करवाया था। और इसी बात को आप अभी तक क्या कह रहे थे, इसी बात को हम अभी तक d of f of x upon d of f x कह रहे थे। मैं ये कह रहा हूँ कि इसमें थोड़े से चेंजेस ले आते हैं, जैसे कि मैं डेल्टा एक्स को फिलहाल एच से रिप्लेस कर देता हूँ। अगर मैंने डेल्टा एक्स को एच से रिप्लेस किया तो यही एक्सप्रेशन हमारे लिए क्या बन जाएगा जिसकी हम बात कर रहे हैं, जैसे आप कह रहे हो एफ डैश एक्स, या फिर जिसे आप कह रहे हो d y by d x, या फिर जिसे आप कहना चाहते हो d of f of x of d of x. I hope ये बातें आपको समझ आ रही है। ये जो ओवरऑल एक्सप्रेशन है इसे लिखने का तरीका, अगर मैंने डेल्टा एक्स को एच से रिप्लेस किया है ना, मतलब बस एक टर्म है कि डेल्टा एक्स बार बार लिखने के बजाय हम उसे क्या लिखेंगे, एच, तो कितना हो जाएगा f of x plus delta x यानी x plus h minus f of x upon delta x, और डेल्टा एक्स अब क्या होता है एच। तो ये आपके डेरिवेटिव की definition है कि एक्स को थोड़ा सा बढ़ाया तो एफ ऑफ एक्स क्या बना, और एफ ऑफ एक्स एग्जैक्टली क्या था, उसका डिफरेंस अपॉन में जो चेंज आप लाए हो एक्स में वो क्या एच। परेशानी तो नहीं है। और ये जो चेंज है ये छोटे से छोटा पॉसिबल चेंज रहना चाहिए, बस यही परिभाषा है। अगर आप इसको समझ गए तो कहानी सुलझी हुई सी है। चलो यहाँ तक अगर बात समझ आई है, इस बात से एक्चुअली आप कई सारी चीज़ें फिजिक्स में भी डिराइव कर सकते हो। जैसे अगर मुझे वेलोसिटी चाहिए, तो अगर मुझे एक्सेलरेशन चाहिए, तो अगर मुझे ग्राफ्स मिल गए ना, जैसे मुझे डिस्टेंस और टाइम का ग्राफ मिल गया, तो डिस्टेंस में चेंज अगर टाइम के रिस्पेक्ट में मैंने ऑब्जर्व कर लिया तो मुझे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी मिल जाएगी। थोड़ी सी फिजिक्स की बातें कर रहा हूँ, आई होप आपको समझ आ रहा है। जैसे वेलोसिटी और टाइम का कोई मुझे ग्राफ दे दे, तो वेलोसिटी का अगर मैं चेंज ऑब्जर्व कर लूँ टाइम के रिस्पेक्ट में तो मुझे इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन मिल जाएगा। और अगर मुझे चेंज ऑब्जर्व ही करना है तो ग्राफ अगर दे दिया है तो क्यों ना इतनी मेहनत करने के बजाय मैं सिर्फ उस पॉइंट पर उसकी टेंजेंट ड्रॉ करके उसकी स्लोप निकाल लूँ।
बात खत्म। क्या आपको बात समझ आ रही है? इतनी हेल्प करता है कैलकुलस और कोऑर्डिनेट मिक्स होके फिजिक्स में। तो फिजिक्स की लैंग्वेज मैथमेटिक्स ही है, पर मैथमेटिक्स के अपने कैसे रूल हैं, कैसे फंडे हैं, वो कैसे बने और इन्होंने कैसे क्रिएट होकर चीज़ें यू नो कलेक्टिवली कितना अच्छे से चीज़ों को बढ़ाया है, बनाया है, क्रिएट किया है और कैसे अलग अलग चीज़ें बनी हैं, वो आई होप आप समझ पा रहे हैं, है ना। खैर ये बातें आप फिजिक्स में पढ़ रहे होंगे, वहाँ पर आप अच्छे से डिस्कस करिए, पर मैं आपको अभी फ़िलहाल डेरिवेटिव सिखाना चाह रहा हूँ, है ना। डेरिवेटिव का अंडरस्टैंडिंग और सेंस आपको बिल्ड हो रहा है। ये वही वेलोसिटी और टाइम में चेंज की बात है कि टाइम हल्का सा चेंज हो तो वेलोसिटी कितनी चेंज होती है, यानी आपकी इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, इस तरीके से आप चीज़ें देख पा रहे हो। मेरा बस आपसे कहना है, While finding the derivative of the function f of x or slope of the tangent, we are assuming that the function is differentiable. अब डिफरेंशिएबिलिटी का क्या मतलब होता है? डिफरेंशिएबिलिटी का अभी बस एक हल्का सा मीनिंग आपको दे दे रहा हूँ। जब हम डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ेंगे, कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी इस चैप्टर के बाद, यूजुअली डिफरेंशिएबिलिटी लोग पहले पढ़ते हैं, हम differentiation के बाद पढ़ेंगे। ऐसा क्यों? बस कारण है, आप समझ जाएंगे। जब डिफरेंशिएबिलिटी हम पढ़ेंगे तब आपको समझ आएगा। खैर अगर मैं डिफरेंशिएबिलिटी समझाना चाहूँ तो डिफरेंशिएबिलिटी का मतलब है कि वो फंक्शन डिफरेंशिएबल है या नहीं, मतलब उस फंक्शन को डिफरेंशिएट कर सकते हैं या नहीं। उस फंक्शन को उस पॉइंट पर डिफरेंशिएट करने का मतलब है कि जैसे एक कर्व है तो डिफरेंशिएबिलिटी का क्या मतलब है? जैसे मुझसे कोई पूछे कि इस फंक्शन पर, इस इस फंक्शन को इस पॉइंट पर आप डिफरेंशिएट कर पा रहे हो या नहीं, तो मैं कहूँगा कि सर कुछ मत करो, इस पॉइंट पर एक टेंजेंट ड्रॉ करके देख लो, और इस पॉइंट पर अगर मैं एक यूनिक टेंजेंट बना पा रहा हूँ, अगर मैं एक यूनिक टेंजेंट बना पाता हूँ इस पॉइंट पर, तो मैं कहूँगा ये इसकी क्या हुई, इस पॉइंट पर यह कर्व डिफरेंशिएबल है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर बताता हूँ, ये एक कर्व है, ठीक है सर, ये एक कर्व है, मान लो आपका ये जो है ये एक कर्व है। अब इस कर्व में समस्या क्या है, बाकी जगह ठीक है सर, पर अगर मैंने इस पॉइंट पर ढूंढा, इस पॉइंट पर ढूंढा, तो इस पॉइंट पर पता है एक टेंजेंट ये भी बन सकती है, है ना, एक टेंजेंट ये भी बन सकती है, आप सुन रहे हो क्या, एक टेंजेंट ये भी बन सकती है। टेक्निकली मैं इस कर्व पर यहाँ पर इनफाइनाइट टेंजेंट्स बना सकता हूँ, और अगर यहाँ पर इनफाइनाइट टेंजेंट्स बना सकता हूँ मतलब यहाँ पर मैं एक यूनिक टेंजेंट नहीं बना पा रहा हूँ, मतलब ये फंक्शन या ये कर्व इस पॉइंट पर डिफरेंशिएबल नहीं है, बाकी का नहीं पता पर इस पर तो नहीं है। आप बातें समझ पा रहे हो? तो डिफरेंशिएबिलिटी हम समझेंगे आगे जाकर। अभी फिलहाल ये मान लीजिए कि जो भी हम क्वेश्चंस करेंगे वो डिफरेंशिएबल होंगे, वो फंक्शंस डिफरेंशिएबल होंगे। कैसे नहीं होंगे, कब नहीं होंगे, कहाँ पता करना है, वो बात हम डिफरेंशिएबिलिटी में सीखेंगे। क्या बात आपको समझ आ रही है? मेरा बस आपसे कहना है कि चीज़ें आपको क्लियर हों और चीज़ें स्पष्ट हों तो अच्छा है। Differentiation के फॉर्मूले हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि ये फॉर्मूले कैसे बने और उनके पीछे क्रिएट होने की कहानी क्या है। आज के लेक्चर का मेजर मोटिव या मेन इंटेंट सिर्फ इतना था कि आपको हम समझा पाएँ और सिखा पाएँ कि differentiability, rather I would say derivative या differentiation का मतलब क्या होता है। कहानी क्लियर है? ये तैयारी आपकी iit jee maths और jee advanced mathematics की हो रही है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हम एक 100% free of cost quality online education platform है किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। With that let's call it a day here. ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching this video.